नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश के बारे में बताएंगे, जो कि यूपी पुलिस और रेडियो ऑपरेटर यूपी पुलिस का या यूपीएसआई का जो फॉर्म आया था या लेखपाल का हो, किसी का भी हो, जो भी यूपी की वैकेंसीज होगी उसमें इससे ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे। इसमें ऐतिहासिक परिचय होगा, सामान्य ज्ञान होगा उत्तर प्रदेश का, कृषि, मिट्टी और सिंचाई, जातियाँ, प्रजातियाँ, जनगणना होगा। तो आइए इसको देखते हैं उत्तर प्रदेश के जीके को। चलिए, अब वीडियो को जो है अच्छे क्वालिटी में आप देखेंगे और आपसे मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि आप जब ईयरफोन या हेडफोन लगाकर या अच्छा स्पीकर के साथ जब सुनेंगे तो आपका दिमाग जो है केंद्रित रहेगा लाउड वॉइस की वजह से और आपको सही सही समझ में आएगा। अब वीडियो को जब अच्छे क्वालिटी में आप रखेंगे तो समझ में भी आएगा, जब क्योंकि आप इसको देखेंगे और वॉइस जो मैं जो भी मेरा आपके जब कान तक जाएगा तो आपको चीज़ें जो है समझ में आएगा। अब बुक्स को पढ़ेंगे चाहे लिखेंगे तो उसमें आपको समय लगता होगा। वन डे एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें से बबल्स करने होते हैं, गोले को रंगने होते हैं, तो उसमें आपके राइटिंग का कोई रोल नहीं है और न ही आप कोई मेंस देना है कि आप उसको रिटर्न में लिखेंगे। आपको अगर आंसर याद है तो एग्जाम में जाकर आप टिक कर सकते हैं। तो आप जितना अधिक से अधिक सुनेंगे, वीडियो को देखेंगे, उतना ज़्यादा जो है आपको याद होगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में जो है इसका पहले हम लोग देखेंगे सामान्य परिचय। राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। राज्य का पुराना नाम था संयुक्त प्रांत, यूनाइटेड प्रोविंस इसको बोला जाता था। राज्य का पुनर्गठन हुआ एक नवंबर 1956। राजधानी इसकी लखनऊ है। राज्य दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी को। क्षेत्रफल इसका है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। राजभाषा हिंदी, उर्दू दूसरी राजभाषा इसकी है। उसके बाद जो है उच्च न्यायालय जो है इलाहाबाद, लखनऊ में खंडपीठ है इसका। और कुल मंडल 18 है। कुल जिले या जनपद जो है पचहत्तर। विधानमंडल द्विसदनीय है, जिसमें से विधान परिषद के सदस्यों की संख्या निन्यानवे प्लस एक, एंग्लो इंडियन एक होता है तो सौ हो गया। विधानसभा के सदस्यों की संख्या 403 और एक एंग्लो इंडियन 404। लोकसभा के सदस्यों की संख्या यहाँ पर 80 है, संसदीय सीट जो होती है सांसदों की, और राज्यसभा की सीटों की संख्या जो है 31 है।
उसके बाद जो है यहाँ पर प्रथम मुख्यमंत्री श्री गोविंद बल्लभ पंत थे। प्रथम राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू। स्थिति एवं विस्तार, भारत के उत्तर में तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश तथा सतहत्तर डिग्री तीन मिनट से चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। सीमावर्ती राज्य एवं देश, उत्तर में उत्तराखंड और हिमा और हिमाचल प्रदेश, पश्चिम में हरियाणा, दिल्ली व राजस्थान, दक्षिण में मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ और पूर्व में झारखंड, बिहार व नेपाल। उसके बाद जो उत्तर प्रदेश का आकार है वो लंबवत है। पूर्व से पश्चिम की लंबाई 650 किलोमीटर, उत्तर से दक्षिण की लंबाई 240 किलोमीटर। राजकीय चिन्ह जो है मछली है, राजकीय पुष्प पलाश है, पलाश का फूल, और राजकीय वृक्ष अशोक है, राजकीय पक्षी सारस अथवा क्रेन या क्रोंच, राजकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय खेल जो है हॉकी है। <coughs> उसके बाद जो है जनसंख्या, कुल जनसंख्या जो है उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है, जो कि 2011 की जनगणना के अनुसार है। पुरुष जन जनसंख्या इसमें दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस, महिला की जनसंख्या है नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस। लिंगानुपात है अगर नौ सौ बारह महिलाएँ हैं तो एक हज़ार पुरुष। साक्षरता दर जो है सड़सठ दशमलव सात परसेंटेज है, जिसमें से पुरुष की साक्षरता सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है, महिला की साक्षरता संतावन दशमलव दो प्रतिशत। जनसंख्या घनत्व जो है आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अनुसूचित जाति की कुल जनसंख्या है चार करोड़ तेरह लाख संतावन हजार छः सौ आठ। उसके बाद अनुसूचित जाति जिसमें से पुरुष हैं दो करोड़ सोलह लाख छिहत्तर हजार नौ सौ पचहत्तर और अनुसूचित जाति महिला का एक करोड़ छियानवे लाख अस्सी हजार छः सौ तैंतीस। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की जनसंख्या का जो प्रतिशत है बीस दशमलव सात प्रतिशत है। अनुसूचित जनजाति की कुल जनसंख्या है ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर। अनुसूचित जनजाति की पुरुष जनसंख्या है पाँच लाख इक्यासी हजार तिरासी। अनुसूचित जनजाति की महिला जनसंख्या है पाँच लाख तिरपन हजार एक सौ नब्बे। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या है जीरो दशमलव छः प्रतिशत।
उसके बाद आपका है प्राकृतिक प्रदेश में पहला है तराई प्रदेश, दूसरा गंगा यमुना का मैदानी भाग या प्रदेश, तीसरा दक्षिण का पठारी प्रदेश। प्रमुख नदियाँ गंगा, यमुना, रामगंगा, काली या शारदा, घाघरा, गंडक, कोसी, चंबल, बेतवा, सिंध, केन व सोन आदि, ये सब उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ हैं। प्रमुख फसल उत्तर प्रदेश के कौन कौन है? गेहूँ, चना, चावल, तंबाकू, कपास, पटसन, मक्का, बाजरा, जौ तथा सरसों। गेहूँ के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम तथा जौ के उत्पादन में दूसरा स्थान है। गन्ना के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान तथा सरसों के उत्पादन में दूसरा स्थान है। प्रमुख फल आम, संतरा, माल्टा, नींबू, अमरूद, लीची, सप्तालू आदि। फलों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। उसके बाद है उद्योग धंधे। चीनी, सूती वस्त्र, जूट, कांच, चमड़ा, दिया सलाई, साइकिल, कागज, एल्युमिनियम, सीमेंट, इंजीनियरिंग, सिगरेट आदि, ये सब उद्योग धंधे हैं। कुटीर उद्योग कुटीर उद्योग सूती वस्त्र, रेशम, रेशमी वस्त्र, कालीन, पीतल व कलाई के बर्तन, इत्र व तेल, ताले, चाकू, कैंची, प्रेस, प्रकाशन, संगमरमर आदि। उत्तर प्रदेश में स्थित केंद्र सरकार के प्रमुख कारखाने, कारखाना स्थान। Hindustan aluminium corporation Renukoot Sonbhadra, Hindustan aeronautics limited Kanpur Lucknow, Indian telephone industries Naini Allahabad Raebareli, Triveni structural Naini Allahabad, उर्वरक कारखाना Gorakhpur Allahabad, diesel locomotive work Varanasi, Singrauli कोयला खान Singrauli Sonbhadra, modern bakeries Kanpur, Bharat pump and compressor Naini Allahabad. ये जो इलाहाबाद है इसका नाम जो है प्रयागराज हो गया है, तो आप जो इसको प्रयागराज एग्जाम में दिखेगा तो आप प्रयागराज मारेंगे, ठीक। आयुध उपसकर कारखाना Hazratpur Firozabad, transformer factory Jhansi, Uptron capacitor system limited Lucknow, Uptron digital system limited Lucknow, cement कारखाना Churk Dalla Mirzapur, Bharat electronics limited Ghaziabad, Mathura तेल शोधक कारखाना मथुरा, कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर, भारतीय चमड़ा रंगाई तथा जूता संस्थान Kanpur, scooter India limited Lucknow.
Uttar Pradesh में स्थित राष्ट्रीय शोध संस्थान, राष्ट्रीय शोध संस्थान स्थान। Central Institute of Medicine and Aromatic Plants Lucknow, Central Drug Research Institute Lucknow, औद्योगिक तकनीकी शोध संस्थान Lucknow, National Botanical Research Institute Lucknow. राज्य में प्रमुख विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय का नाम, स्थान, स्थापना वर्ष। इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद अठारह सौ सत्तासी ईस्वी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बनारस उन्नीस सौ छियानवे में, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ 1920, लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ 1921, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा 1927, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर उन्नीस सौ सत्तावन, छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर उन्नीस सौ पैंसठ, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ उन्नीस सौ पैंसठ, चंद्रशेखर आज़ाद कृषि तथा प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर उन्नीस सौ चौहत्तर, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी उन्नीस सौ चौहत्तर, आचार्य नरेंद्र देव कृषि तथा प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय फैजाबाद उन्नीस सौ चौहत्तर, महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली उन्नीस सौ पचहत्तर, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद उन्नीस सौ पचहत्तर, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी उन्नीस सौ पचहत्तर, दयालबाग एजुकेशनल शिक्षण संस्थान डीम्ड यूनिवर्सिटी आगरा उन्नीस सौ इक्यासी, संपूर्णानंद संस्कृत संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी उन्नीस सौ अंठावन, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर जौनपुर उन्नीस सौ सत्तासी, केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान सारनाथ उन्नीस सौ नवासी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ उन्नीस सौ छियानवे, भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान इज्जत नगर उन्नीस सौ अंठानवे, राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय इलाहाबाद अठारह सौ अंठानवे, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ दो हज़ार ईस्वी, Indian Institute of Information Technology Allahabad दो हज़ार, उत्तर प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय लखनऊ दो हज़ार एक, भारत खंडे संस्कृत संस्थान लखनऊ दो हज़ार एक, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ दो हज़ार पाँच, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय लखनऊ 2010।
वन्य जीव विहार नाम, स्थापना वर्ष, क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर, जनपद। हस्तिनापुर वन्य जीव विहार उन्नीस सौ छियासी, दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, गाजियाबाद, मेरठ, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद। राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव विहार उन्नीस सौ उन्यासी, छः सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर, इटावा, आगरा। कैमूर वन्य जीव विहार उन्नीस सौ बयासी, पाँच सौ एक वर्ग किलोमीटर, सोनभद्र, मिर्जापुर। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ सतहत्तर, चार सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर, लखीमपुर खीरी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वन जीव विहार दो हज़ार तीन, चार सौ संतावन वर्ग किलोमीटर, प्रतापगढ़। सोहेलवा वन्य जीव विहार उन्नीस सौ अट्ठासी, चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर, गोंडा एवं बहराइच। सुहागी बरवा वन्य जीव विहार उन्नीस सौ सत्तासी, चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, महाराजगंज। कतरनिया घाट वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छिहत्तर, चार सौ दस वर्ग किलोमीटर, बहराइच। रानीपुर वन्यजीवा वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सतहत्तर, दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर, बांदा। किशनपुर वन्यजीव विहार उन्नीस सौ बहत्तर, दो सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर, लखीमपुर खीरी। नगर और उनके उपनाम, नगर उपनाम। आगरा ताजनगरी, अयोध्या राम जन्मभूमि स्थल, अलीगढ़ ताला नगरी, इलाहाबाद संगम नगरी, मथुरा कृष्ण नगरी, कन्नौज खुशबुओं का शहर, लखनऊ नवाबों का शहर, फिरोजाबाद सुहाग नगरी। प्रदेश के आठ जिलों के परिवर्तित नाम। मायानगर को पुनः हाथरस कर दिया गया, रमाबाई नगर को पुनः कानपुर देहात कर दिया गया, छत्रपति साहूजी नगर को पुनः अमेठी कर दिया गया, काशी रामनगर को पुनः कासगंज कर दिया गया, प्रबुद्ध नगर को पुनः शामली कर दिया गया, पंचशील नगर को पुनः हापुड़ कर दिया गया, ज्योतिबा फूले नगर को पुनः अमरोहा कर दिया गया, भीमनगर को पुनः संभल कर दिया गया। वर्ष 2018 में बदले गए नाम, पुराना नाम नया नाम। Mughalsarai junction railway, Deendayal Upadhyay railway junction, Allahabad Prayagraj, Faizabad Ayodhya, जिसको मैं बोल रहा था कि इलाहाबाद को आप प्रयागराज बोलेंगे और फैजाबाद का नाम अयोध्या पड़ गया। उसके बाद जो है प्रमुख खनिज, bauxite, rock phosphate Banda, pyrites, asbestos Mirzapur में होता है, यूरेनियम तांबा ललितपुर, हीरा बांदा मिर्जापुर, कोयला सिंगरौली सोनभद्र, संगमरमर मिर्जापुर सोनभद्र, डोलोमाइट मिर्जापुर सोनभद्र बांदा, जिप्सम हमीरपुर झांसी, बैर बैराइट्स एवं एंडालुसाइट मिर्जापुर सोनभद्र। बहुउद्देशीय योजनाएँ, रिहंद बाँध परियोजना रिहंद नदी पर, माता टीला परियोजना बेतवा नदी पर, रामगंगा परियोजना मध्य गंगा परियोजना, शारदा परियोजना घाघरा नदी परियोजना, गोविंद बल्लभ सागर परियोजना, ओबरा जल विद्युत केंद्र गंडक परियोजना, ये सारी परियोजनाएँ उत्तर प्रदेश में हैं। नदियों के किनारे बसे शहर, नगर, नदियाँ। आगरा यमुना, लखनऊ गोमती, बटेश्वर यमुना, इलाहाबाद गंगा यमुना सरस्वती संगम पर, कानपुर गंगा, वृंदावन यमुना, गोरखपुर राप्ती, मथुरा यमुना, राजघाट गंगा, जौनपुर गोमती, वाराणसी गंगा, हमीरपुर यमुना, कौशाम्बी यमुना, सुल्तानपुर गोमती, गाजीपुर गंगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका विविध तथ्य। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री श्री गोविंद बल्लभ पंत थे। उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन थे। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के प्रथम सभापति चंद्रभान थे। उत्तर प्रदेश के प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। उत्तर प्रदेश की एकमात्र आणविक परियोजना नरौरा बुलंदशहर है। प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक नगर कानपुर है। सबसे बड़ा दरवाज़ा बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी है। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ वाराणसी से 10 किलोमीटर दूर इसमें दिया था। स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम अठारह ईस्वी मेरठ में हुआ था, जो कि उत्तर प्रदेश में है। काशी विद्यापीठ में पठन पाठन 1921 में महात्मा गांधी ने आरंभ किया था। अयोध्या का प्राचीन नाम आया अयाजस्सा था। प्राचीन काल में कन्नौज कान्यकुब्ज के नाम से प्रसिद्ध था। उत्तर प्रदेश का इतिहास। प्राचीन काल में गंगा के मैदान में स्थित उत्तर प्रदेश क्षेत्र मध्य मध्य देश कहलाता था। मध्य देश वर्तमान उत्तर प्रदेश में कुरु, पंचाल, काशी, कौशल, सुरसेन, चेदी, वत्स तथा मल्ल महाजनपद स्थापित थे।
मिर्जापुर, बुंदेलखंड और प्रतापगढ़ के सराय नाहर क्षेत्र में खुदाई के परिणाम स्वरूप प्राप्त प्राचीन और नवीन पाषाणकालीन औजार, हथियार तथा मेरठ, आलमगीर में जो हड़प्पा कालीन वस्तुएँ मिली है, उनमें यह ज्ञात होता है कि यहाँ का इतिहास बहुत प्राचीन रहा है। मध्य पाषाण कालीन मानव के अस्थि पंजर के कुछ अवशेष प्रतापगढ़ के सराय नाहर राय तथा महदहा नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। मध्य पाषाण युग के विशिष्ट औजार सूक्ष्म पाषाण पत्थर के परिष्कृत औजार भी दक्षिणी उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। इलाहाबाद जिले के नौ पाषाण स्थलों की यह विशेषता कि यहाँ ईसा पूर्व छठी शताब्दी में भी चावल का उत्पादन होता था। तत्कालीन बर्तनों में पालिश वाला मृदभांड, धूसर मृदभांड, मंदवड़ आदि भी अतरंजी, खेड़ा, राजघाट, कौशाम्बी और सोंख में मिले हैं। नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल संत कबीर जिले में स्थित लघुरा देव है। जब बाहर से आर्य आए, उन्होंने सबसे पहले भारत में सप्त सिंधु या सात नदियों द्वारा सिंचित प्रदेश में बस्तियाँ बनाई। प्रारंभ में कुछ प्रमुख घरानों के नाम इस प्रकार हैं: पुरु, तुर्वस, यदु, अनु और दुर्हा। ये पांच घराने पंचजन कहलाते थे। धीरे धीरे आर्य पूर्व की ओर अग्रसर होने लगे। कौशल और विदेह पर ब्राह्मणों और क्षत्रियों द्वारा अधिकार कर लिया गया। इसका वर्णन शतपथ ब्राह्मण में है। धीरे धीरे सप्त सिंधु का महत्व कम होता गया और आर्यों को सरस्वती और गंगा की उपजाऊ भूमि में आकर्षित किया। यही उनकी संस्कृति, साहित्य, आध्यात्मिक और राजनीति का केंद्र बना। यहाँ कुरु, पंचाल, काशी और कौशल अवध राज्य थे। वैदिक काल में इसे ब्रह्मर्षि देश के नाम से पहचाना जाता था। सभी राज्य परस्पर युद्धरत थे। कौशल ने काशी और अवंती ने वत्स पर अधिकार कर लिया। बाद में कौशल अवंती को भी मगध द्वारा अपने राज्य में मिला लिया गया, जिसके कारण मगध राज्य सर्वशक्तिशाली हो गया। मगध में क्रमशः हर्यंक, शिशुनाग और नंदवंश का राज्य रहा। ईस्वी पूर्वी छठी शताब्दी में उत्तर प्रदेश दो नए धर्मों जैन और बौद्ध धर्मों के संपर्क में आया। इस काल में गौतम बुद्ध, महावीर, मखली पुत्र गोशाल तथा अन्य महान विचारकों ने उत्तर प्रदेश में क्रांति कर दी।
जैन धर्म के प्राचीनतम सिद्धांतों के उपदेष्टा तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ वाराणसी के थे। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी का जन्म बासाड़ वैशाली में हुआ था, किंतु उनके अनुयायियों की संख्या उत्तर प्रदेश में काफ़ी थी। उत्तर प्रदेश के मथुरा में कंकाली टीले के भग्नावशेषों में किसी समय पर निर्मित एक भव्य जैन स्तूप का पता चलता है। मध्य युग के प्रारंभ में निर्मित अनेक जैन धर्म स्थलियाँ आज भी देवगढ़, चंदेरी और अन्य स्थलों पर सुरक्षित है। गौतम बुद्ध ने बोधगया में ज्ञान प्राप्त करने के बाद सारनाथ में अपना प्रथम उपदेश दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। छठी शताब्दी में सोलह महाजनपदों में गहरी प्रतिस्पर्धा चल रही थी। तत्कालीन राज्य और उनकी राजधानियों के नाम निम्न प्रकार थे। महाजनपद उनकी राजधानी, महाजनपद राजधानी कुरु, मेरठ, दिल्ली और थानेश्वर। राजधानी इंद्रप्रस्थ दिल्ली के पास। पांचाल बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद। अहिछत्र बरेली के पास रामनगर। सुरसेन मथुरा के आसपास का क्षेत्र मथुरा। वत्स इलाहाबाद के आसपास। कौशाम्बी इलाहाबाद के पास कोसम। कौशल अवध इसकी राजधानी साकेत, अयोध्या और श्रावस्ती गोंडा। मल्ल जिला देवरिया, कुशीनगर, कशिया और पावा पडरौना संभवतः। काशी वाराणसी की राजधानी बनारस। अंग भागलपुर, चंपा। मगध दक्षिण बिहार, गिरिब्रज राजगृह बिहार शरीफ के पास राजगीर। वृज्जि जिला दरभंगा और मुजफ्फरपुर की राजधानी मिथिला, जनकपुर नेपाल सीमा पर और वैशाली जिला मुजफ्फरपुर। चेदी बुंदेलखंड, सुक्तिमती संभवतः बादा के पास। मत्स्य जयपुर, विराट जयपुर के पास। अश्मक गोदावरी घाटी, पांडन्य। अवंती मालवा, उज्जैनी उज्जैन। गांधार पश्चिमोत्तर क्षेत्र को पाकिस्तान में है। तक्षशिला रावलपिंडी के पास। कंबोज राजापुर स्थान अज्ञात। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल में लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए। महात्मा बुद्ध अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में कुशीनगर पहुँचे, जहाँ पर चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में 80 वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हुई, जिसे बौद्ध धर्म में महानिर्वाण निर्माण की संज्ञा दी गई।
अठारह चालीस ईस्वी से अठारह तिरपन के मध्य झांसी, जालौन, हमीरपुर, डलहौजी की हड़प नीति के अनुसार अंग्रेजी राज में मिला लिए गए। सन अठारह की क्रांति शुरुआत मेरठ से हुई थी। अठारह ईस्वी के इस विद्रोह में शीघ्र ही अलीगढ़, बरेली, लखनऊ, कानपुर तथा इलाहाबाद को स्वतंत्र कराने के बाद विद्रोही सैनिकों व जमींदारों ने वहाँ अपनी सरकारें स्थापित कर ली थी। अठारह ईस्वी के महान विप्लव में बरेली का प्रशासन खान बहादुर खान नामक रोहिल्ला सैन्य अधिकारी ने ग्रहण कर लिया था। अठारह के इस महान विप्लव में कानपुर में प्रशासन पर नाना साहब का अधिकार था तथा इलाहाबाद पर एक अध्यापक मौलवी लियाकत अली का अधिकार था। लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल कर रही थी। अठारह ईस्वी को विद्रोह में तात्या टोपे विद्रोहियों के प्रमुख योद्धा थे। झांसी में विद्रोह का नेतृत्व महारानी लक्ष्मीबाई ने किया था। इस विद्रोह के दमन में जनरल ह्यूरोज को सक्रिय किया गया। एक नवंबर अठारह को एक शाही घोषणा द्वारा सत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी से हटाकर महारानी विक्टोरिया के हाथ में आई। अठारह में दिल्ली डिवीज़न को उत्तर पश्चिमी प्रदेश से अलग करके प्रदेश की राजधानी आगरा से इलाहाबाद हस्तांतरित कर दी गई। अठारह बहत्तर ईस्वी में उत्तर पश्चिमी प्रदेश के लेफ्टिनेंट गवर्नर का पद और अवध के चीफ कमिश्नर का पद एक कर दिया गया। इस क्षेत्र को उत्तर पश्चिमी प्रदेश आगरा और अवध प्रांत कहा जाने लगा। 1902 में इस, इसे आगरा अवध संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाने लगा। सन 1923 में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने इलाहाबाद में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में सन उन्नीस तक कुल नौ अधिवेशन हुए थे। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बानवे को गोरखपुर स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर भीड़ ने एक पुलिस स्टेशन को घेर कर जला दिया था, जिसमें 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी। उपयुक्त घटना से आहत होकर गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को समय से पूर्व ही असहयोग आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा कर दी थी। संयुक्त प्रांत में लखनऊ के समीपवर्ती क्षेत्र में सन 1920-22 के मध्य किसानों के बीच चले एक आंदोलन का नेतृत्व मदारी पासी नामक किसान ने किया था।
उन्नीस सौ सैंतीस में इसका नाम संयुक्त प्रांत कर दिया गया। इसका वर्तमान नाम उत्तर प्रदेश 12 जनवरी 1950 ईस्वी से शुरू हुआ। राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशों के अनुसार संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। एक नवंबर 1956 को राज्य का वर्तमान स्वरूप अस्तित्व में आया। उत्तर प्रदेश का विभाजन करके 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड के नाम से एक नए राज्य का निर्माण किया गया। प्रदेश के प्रमुख कांग्रेस अधिवेशन। पहला अठारह सौ अट्ठासी इलाहाबाद जॉर्ज यूल, दूसरा अठारह सौ बानवे इलाहाबाद डब्ल्यू सी बनर्जी, 1910 तीसरा इलाहाबाद सर विलियम्स वेडरबर्न, चौथा अठारह सौ निन्यानवे लखनऊ रोमेश चंद्र दत्त, पांचवा 1916 लखनऊ अंबिका चरण मजूमदार, छठा 1936 लखनऊ पंडित जवाहरलाल नेहरू, सातवां 1925 कानपुर श्रीमती सरोजिनी नायडू, आठवां 1905 बनारस गोपाल कृष्ण गोखले, नौवां 1946 मेरठ आचार्य जे बी कृपलानी। दिल्ली और उत्तर प्रदेश पर प्रभुत्व वाले राजवंश। वंश संस्थापक समय। गुलाम वंश कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1290, खिलजी वंश फिरोज शाह खिलजी 1290 से 1320, तुगलक वंश गयास गयासुद्दीन तुगलक 1320 से 1413, सैयद वंश खिज्र खां 1414 से चौदह सौ इक्यावन, लोधी वंश बहलोल लोधी चौदह सौ इक्यावन से 1526, मुगल वंश बाबर 1526 से 1707। प्रमुख ऐतिहासिक युद्ध युद्ध अवधि परिणाम। पहला मेनांडर युद्ध एक सौ बयासी ईस्वी पूर्व में मेनांडर ने उत्तर प्रदेश की विजय के दौरान मथुरा पर अधिकार कर लिया। दूसरा चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के शासक जयचंद के मध्य हुआ, इसमें जयचंद की मृत्यु हुई। कालिंजर का युद्ध 1202 से तीन चंदेल शासक परमदेव कुतुबुद्दीन ऐबक के मध्य हुआ, इसमें परमदेव देव की मृत्यु हुई। जौनपुर का युद्ध 1478 में बहलोल लोदी ने जौनपुर पर अधिकार कर लिया। खानवा का युद्ध 1527 में बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ, जिसमें राणा सांगा की पराजय हुई। कालिंजर का द्वितीय युद्ध 1545 में शेरशाह सूरी की विजय और मृत्यु। आगरा का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ चौवन से छप्पन इस इस लंबे युद्ध में सिंहासन हुमायूं के अधिकार में आया। बनारस का युद्ध 1780 में राजा चेत सिंह और गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स के मध्य राजा चेत सिंह की पराजय हुई।
मथुरा का युद्ध अठारह में मराठों और अंग्रेज़ों के मध्य हुआ, जिसमें जनरल लेक पराजित हुआ और मथुरा और आसपास के क्षेत्र पर मराठों का अधिकार हो गया। चिनाहट का युद्ध अठारह में अवध की बेगम हजरत महल और अंग्रेज़ों के मध्य, जिसमें अंग्रेज़ों को विजय मिली और 6 दिसंबर अठारह ईस्वी को अवध पर अंग्रेज़ों का अधिकार हो गया। उत्तर प्रदेश स्थित महत्वपूर्ण मध्यकालीन इमारतें, इमारत का नाम, निर्मा, निर्माता और स्थान। जामा मस्जिद, बाबर, संभल। मरियम उज जमानी मकबरा, जहांगीर, सिकंदर, सिकंदरा आगरा। अकबर का मकबरा, जहांगीर, सिकंदरा आगरा। एत एतमादुद्दौला का मकबरा, नूरजहां बेगम आगरा। दीवाने आम दीवाने खास शाहजहां आगरा दिल्ली। जहांगीरी महल अकबर आगरा। आगरा का किला अकबर आगरा। ताजमहल शाहजहां आगरा। जामा मस्जिद शाहजहां आगरा दिल्ली। लाल दरवाज़ा मस्जिद मोहम्मद शाह जौनपुर। जामा मस्जिद हुसैन शाह सरकी जौनपुर। अटाला मस्जिद इब्राहिम शाह सरकी जौनपुर। इंजरी मस्जिद इब्राहिम शाह सरकी जौनपुर। जामा मस्जिद अकबर फतेहपुर सीकरी। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा अकबर फतेहपुर सीकरी। इस्लाम खां का मकबरा अकबर फतेहपुर सीकरी। बुलंद दरवाज़ा अकबर फतेहपुर सीकरी। खास महल अकबर फतेहपुर सीकरी। बीरबल महल अकबर फतेहपुर सीकरी। जोधाबाई महल अकबर फतेहपुर सीकरी। भौतिक स्वरूप भौगोलिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश सतहत्तर डिग्री तीन मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तथा तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य स्थित है। उत्तर प्रदेश का पूर्व से लेकर पश्चिम तक विस्तार 650 किलोमीटर तथा उत्तर से दक्षिण तक 240 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में स्थान राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के बाद चौथा स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में प्रथम स्थान है। विश्व के पाँच देश ऐसे हैं जिनकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश से अधिक है। इसका मतलब पाँच देश को छोड़ के सारे जितने भी देश हैं सबकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश से कम है।
उत्तर प्रदेश भूगर्भिक दृष्टि से भारत के प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का भाग है। विंध्याचल पर्वत श्रेणियाँ श्रेणियाँ में स्थित होने के कारण इन चट्टानों को विंध्य क्रम की चट्टानें कहा जाता है। आदिकाल में निर्मित नीच शैलों को बुंदेलखंड में बुंदेलखंड नीच के नाम से जाना जाता है। प्राचीन काल मिट्टी के निक्षेपों को बांगर और नवीन निक्षेपण को खादर के नाम से जाना जाता है। बांगर क्षेत्र पुरानी मिट्टी के उस क्षेत्र को कहते हैं जहाँ नदियों का पानी नहीं पहुँच पाता, यह मिट्टी उर्वरक नहीं है। खादर क्षेत्र वो निचले क्षेत्र है जहाँ पर नदियों का पानी प्रतिवर्ष पहुंचकर नई मिट्टी की परत जमा करता रहता है। खादर क्षेत्र बहुत ही उपजाऊ होते हैं। दक्षिण के पठारी भाग को बुंदेलखंड का पठार भी कहते हैं। यह क्षेत्र दक्कन के पठार का ही प्रसरण है। इसका निर्माण अत्यंत प्राचीन काल में प्रवाहमान समुद्री निक्षेप से हुआ। इस पठार की सामान्य ऊंचाई 300 मीटर है, के आसपास है। उत्तर प्रदेश में दक्षिणी पठार का कुल क्षेत्रफल पैंतालीस हज़ार दो सौ किलोमीटर है। कैमूर श्रृंखला बुंदेलखंड से लगी हुई है। इसकी रचना विंध्यन शैली से हुई है। बुंदेलखंड में लाल मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। बुंदेलखंड में प्लास नामक घास बहुतायत में पाई जाती है। वर्षा की मध्य मात्रा होने के कारण इस पठारी क्षेत्र में वृक्ष वनस्पतियाँ छोटी होती हैं। उत्तर प्रदेश की जलवायु। उत्तर प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय व मानसूनी है। तराई क्षेत्र में यह गर्मी में नमी लिए रहती है और दक्षिणी पठारी क्षेत्रों में गर्मी में नमी नाम मात्र की भी नहीं रहती है। उत्तर प्रदेश की जलवायु पर स्थल खंड की विशालता, धरातलीय विषमता, समुद्र से दूरी, समुद्र तल से ऊंचाई का प्रभाव पड़ने के कारण यहाँ की जलवायु में अंतर पाया जाता है। इन सभी विषमताओं के आधार पर प्रदेश में तीन ऋतुएँ पाई जाती हैं। ग्रीष्म ऋतु, वर्षा, शीत ऋतु। ग्रीष्म ऋतु में प्रदेश में अधिकतम औसत तापमान 36 डिग्री से उनतालीस डिग्री तक रहता है, जबकि न्यूनतम तापमान 21 डिग्री से 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। कई स्थानों पर अधिकतम तापमान 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। बुंदेलखंड क्षेत्र कर्क रेखा के अति निकट होने के कारण यहाँ प्रदेश में सर्वाधिक औसत तापमान पाया जाता है। मई जून में तीव्र गति से चलने वाली पश्चिमी हवाओं को लू कहते हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा जुलाई व अगस्त महीने में होती है। प्रदेश में वर्षा बंगाल के खाड़ी के मानसून से होती है। प्रदेश में अरब सागर से उठे मानसून से नाम की मात्रा वर्षा होती है। जनवरी माह में पाला पड़ता है तथा कोहरा छाया रहता है। जनवरी व फरवरी माह में भूमध्य सागर से उठने वाले चक्रवातों से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 10 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। कभी कभी वर्षा के साथ ओले भी पड़ते हैं।
नदियाँ, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ एक दृष्टि में। नदी का नाम, उद्गम स्थल, मिलन और लंबाई। गंगा गंगोत्री उत्तराखंड बंगाल की खाड़ी दो हज़ार नौ सौ चौरानवे किलोमीटर। यमुना यमुनोत्री उत्तराखंड गंगा तेरह सौ पचासी किलोमीटर। घाघरा मापचाचुंगो नेपाल तिब्बत गंगा एक हज़ार अस्सी किलोमीटर। चंबल जनापाव पहाड़ी मध्य प्रदेश यमुना नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। सोन अमरकंटक मध्य प्रदेश गंगा सात सौ अस्सी किलोमीटर। राप्ती लघु हिमालय नेपाल घाघरा छः सौ चालीस किलोमीटर। रामगंगा लघु हिमालय नेपाल गंगा छः सौ किलोमीटर। बेतवा बिंदु पर्वत मध्य प्रदेश यमुना चार सौ अस्सी किलोमीटर। सिंध नैनवास टोंक राजस्थान यमुना चार सौ सोलह किलोमीटर। केन कैमूर की पहाड़ी यमुना तीन सौ आठ किलोमीटर। टोंस कैमूर की पहाड़ी गंगा दो सौ पैंसठ किलोमीटर। शारदा मिलान हिमनद घाघरा एक सौ साठ किलोमीटर। प्रमुख झील झील स्थान कीठम झील आगरा, टांडावरी ताल मिर्जापुर, करेला मोहना लखनऊ, मुगे ताल व बिसैया रायबरेली, खेती तथा नया प्रतापगढ़, राजा का बाँध लौदी ताल व भोजपुर सुल्तानपुर, मोती और गौर रामपुर, कुंदरा समुंदर उन्नाव, बल बल्हापारा कानपुर, मोराय फतेहपुर आदि ताल वाराणसी। उत्तर प्रदेश की नदियों के किनारे स्थित प्रमुख नगर। नदी का नाम नगर। गंगा नदी गढ़मुक्तेश्वर, सोरों, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, वाराणसी और मिर्जापुर। गंगा यमुना का संगम पर इलाहाबाद, यमुना सहारनपुर, मथुरा, वृंदावन, आगरा, बटेश्वर, कौशाम्बी, हमीरपुर। गोमती नदी लखनऊ, सरयू नदी अयोध्या, रामगंगा बरेली। उत्तर प्रदेश के प्रमुख बाँध बाँध नदी जिला। माता टीला बेतवा झांसी, गोविंद बल्लभ पंत सागर रिहंद रिहंद सोनभद्र, पारीक्षा बेतवा झांसी, कालागढ़ रामगंगा, गोविंद सागर शाहजाद शहजाद ललितपुर, रोहिणी रोहिणी ललितपुर, सुकमा डुकमा बेतवा झांसी, चंद्रप्रभा चंद्रप्रभा चंदौली, मुसाखंड, कर्मनाशा, चंदौली, काठी, रामगंगा, बिजनौर, रामगंगा रामगंगा, बिजनौर, जिरगो जिरगो, मिर्जापुर, जामनी जामनी, ललितपुर, सजनाम सजनाम, ललितपुर। कृषि। कृषि उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है। प्रदेश के कर्मकारों में कृषि कर्मकारों का प्रतिशत छाछठ प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश को नौ कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। उत्तर प्रदेश का अफीम के उत्पादन में देश में महत्वपूर्ण स्थान है। प्रदेश की कृषि नीति को व्यापारिक स्वरूप प्रदान करने के लिए प्रयोगशाला से खेतों तक कार्यक्रम को व्यवहार में लाया गया है। प्रदेश में वर्ष भर में मुख्य रूप से तीन फसलें पैदा की जाती हैं। रबी की फसल अक्टूबर से अप्रैल तक, खरीफ की फसल जून से सितंबर तक, जायद की फसल अप्रैल से जून तक। गेहूँ उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। गोरखपुर जिले में प्रदेश का सर्वाधिक गेहूँ पैदा होता है। जौ के उत्पादन में प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है। सरसों के उत्पादन में प्रदेश का दूसरा स्थान है। गन्ना के उत्पादन में प्रदेश का प्रथम स्थान है। देश में उत्तर प्रदेश का दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान है। प्रमुख तथ्य, उत्तर प्रदेश के तीन कृषि निर्यात क्षेत्र लखनऊ आम, सहारनपुर आम, आगरा आलू। प्रतापगढ़ में सर्वाधिक आंवला का उत्पादन होता है। शाहजहांपुर फर्रुखाबाद में सर्वाधिक उत्पादन अमरूद का होता है। बाराबंकी में अफीम का उत्पादन होता है। कन्नौज में पुष्प इत्र बनाया जाता है। गाजीपुर राज्य में एकमात्र अफीम फैक्ट्री है। प्रमुख फसलें, खाद्यान्न फसलें गेहूं, चना, चावल, जौ, मक्का तथा बाजरा। नकदी फसलें कपास, अलसी, मूंगफली, गन्ना, चाय, तिल, सरसों व तंबाकू। प्रमुख फसलें व उत्पादक जिले। प्रमुख फसल उत्पादक जिले गेहूं मेरठ, मुजफ्फरनगर, इटावा, बुलंदशहर, सहारनपुर, अलीगढ़, मुरादाबाद, एटा व मैनपुरी। गन्ना गोरखपुर, देवरिया, मेरठ। चावल सहारनपुर, गोरखपुर, पीलीभीत, देवरिया, बहराइच, गोंडा, जयप्रकाश नारायण नगर, बस्ती, रायबरेली, लखनऊ व बलिया। तंबाकू मेरठ, एटा, वाराणसी, फर्रुखाबाद व बुलंदशहर, मैनपुरी, इटावा। कपास कानपुर, बुलंदशहर, मथुरा व अलीगढ़। पटसन, देवरिया व गोरखपुर।
प्रमुख फल आम, अमरूद, संतरा, माल्टा, नींबू, लीची और सप्तालू। आम लखनऊ, बरेली, मेरठ, कानपुर, फर्रुखाबाद, सहारनपुर व हरदोई। संतरा सहारनपुर, माल्टा मेरठ, वाराणसी और सहारनपुर। नींबू सहारनपुर, मेरठ, अमरूद इलाहाबाद, फर्रुखाबाद, बरेली व फैजाबाद। लीची सहारनपुर, मेरठ, सप्तालू सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरपुर व लखनऊ। खनिज। उत्तर प्रदेश खनिज संपदा की दृष्टि से अन्य राज्यों की तुलना में निर्धन है। यहाँ पर खनिज हिमालय के विभिन्न अंचलों तथा दक्षिणों, दक्षिण के पठारों में मिलते हैं। उत्तर प्रदेश में खनिज विकास की गति बढ़ाने तथा खनिज आधारित औद्योगिकरण के लिए नए खनिज भंडारों की खोज किए जाने के उद्देश्य से 1955 में भूतत्व खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना की गई। 23 मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर में उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश दो दशमलव छः प्रतिशत खनिज उत्पादन के साथ देश में दसवें स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में पहली खनिज नीति 29 दिसंबर उन्नीस में घोषित की गई। प्रदेश के 10 जिलों इलाहाबाद, झांसी, सहारनपुर, सोनभद्र, मिर्जापुर, हमीरपुर, महोबा, जालौन, बांदा और ललितपुर में खनिजों का बहुलता मिलता है। चूना पत्थर के भंडार में उत्तर प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है। उत्तर प्रदेश में कोयले की प्राप्ति सिंगरौली, सोनभद्र क्षेत्र से होती है। मिर्जापुर के बांसी मकरी खोज क्षेत्र से नॉन प्लास्टिक फायर क्ले प्राप्त होती है। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज चूना पत्थर मिर्जापुर जिले में विंध्याचल क्षेत्र में स्थित कजराहट तथा रोहतास स्थानों में उच्च कोटि का चूना पत्थर पाया जाता है। इसका उपयोग मिर्जापुर स्थित चुर्क व डल्ला सीमेंट फैक्ट्रियों में होता है। डोलोमाइट मिर्जापुर के कजराहट क्षेत्र में मिलता है। इसका उपयोग इस्पात उद्योग में निस्सरण रिफ्रैक्टरीज के लिए होता है, जबकि बांदा में प्राप्त डोलोमाइट का प्रयोग Portland cement plaster of Paris बनाने के लिए किया जाता है। बाक्साइट बांदा और वाराणसी जिलों में मिलता है। बाक्साइट से एल्युमिनियम बनाया जाता है। इसका उपयोग मिर्जापुर में स्थित रेणुकूट फैक्ट्री में होता है। सोना शारदा और रामगंगा नदियों के रेत से मिलता है। इसका उपयोग कांच उद्योग, आभूषण बनाने, औषधियों बनाने आदि में किया जाता है। हीरा बांदा जिले में पाया जाता है। मिर्जापुर के जंगल क्षेत्र में भी हीरे मिले हैं। कोयला का उत्पादन सोनभद्र जिले में निचले गोंडवाना पत्थरों के बराबर स्तर में होता है।
मिर्जापुर जिले के सिंगरौली क्षेत्र में कोल इंडिया लिमिटेड द्वारा खुदाई का कार्य किया जाता है। यहाँ के कोयले का उपयोग ओबरा ताप विद्युत गृह में होता है। तांबा, तांबे का भंडार ललितपुर जिले के सोनराई क्षेत्र में स्थित है। यह धातु मुख्यतः आग्नेय एवं परतदार चट्टानों में नशे के रूप में प्राप्त होती है। यह विद्युत का उत्तम नसों के रूप में प्राप्त होती है। यह विद्युत का उत्तम सुचालक है। राख फास्फेट, राख फास्फेट के भंडार किबोई, दुर्माला, मसराना, मालदेवता और चमसारी में पाए जाते हैं। बादा में भी इसके भंडार मिले हैं। इसका उपयोग उर्वरक उद्योग में अम्लीय मृदा के उपचार में होता है। संगमरमर, संगमरमर मिर्जापुर जिले में मिलता है। ताजमहल के निर्माण में भी यहाँ के पत्थर का उपयोग हुआ है। कांच बालू, कांच बालू उत्पादन में उत्तर प्रदेश एक अग्रणी राज्य है। भूगर्भ वेत्ताओं के अनुसार यहाँ बालू का 10 करोड़ टन से भी अधिक भंडार उपस्थित है। इसका उत्पादन चकिया क्षेत्र, वाराणसी, मुडारी, बालाबेहट, झांसी, इलाहाबाद और बांदा जिले में है। स्फटिक कूटकर उद्योग के योग्य बनाया जाता है। कांच बनाने योग्य बालू वाराणसी, आगरा और इलाहाबाद के निकट गंगा और यमुना नदी से प्राप्त होती है। एसबेटस, एसबेस्टस मिर्जापुर जिले से प्राप्त होता है। इसका उपयोग सीमेंट उद्योग और विद्युत उपकरणों में किया जाता है। पायरोफिलाइट, पायरोफिलाइट झांसी और हमीरपुर जिलों में पाया जाता है। इसका उपयोग तापस और सिरेमिक उद्योग तथा कीटनाशक बनाने के लिए किया जाता है। पोटास लवण, पोटास लवण का उत्पादन कानपुर, गाजीपुर, इलाहाबाद और वाराणसी जिलों में होता है। इमारती पत्थर मिर्जापुर और चुनार में चूने का पत्थर मिलता है। कंकड़, कंकड़ संपूर्ण मैदानी भाग में पाया जाता है। इसका उपयोग सड़क निर्माण व सीमेंट उद्योग में होता है। पायराइट्स, पायराइट्स मिर्जापुर जिले में मिलता है। सेलखड़ी, सेलखड़ी झांसी और हमीरपुर जिलों में मिलता है। उत्तर प्रदेश में मिलने वाले प्रमुख खनिज व क्षेत्र एक दृष्टि में। खनिज प्रमुख क्षेत्र चूना पत्थर मिर्जापुर और सोनभद्र जिलों में, डोलोमाइट मिर्जापुर, सोनभद्र, बांदा जिलों में, एस्बेस्टस मिर्जापुर जिलों में, पायराइट्स मिर्जापुर जिले में, एंडालसाइट मिर्जापुर जिले में, बेराइट्स एंड एडालूसाइट मिर्जापुर और सोनभद्र जिलों में, राख फास्फेट बांदा जिले में, चाइना क्ले सोनभद्र जिले में।
जिप्सम झांसी और हमीरपुर ज़िले में, संगमरमर मिर्जापुर और सोनभद्र ज़िले में, कोयला मिर्जापुर सोनभद्र जिलों में, तांबा ललितपुर ज़िले में, हीरा बांदा और मिर्जापुर जिलों में, सेलखड़ी हमीरपुर और झांसी जिलों में, यूरेनियम ललितपुर जिलों में, कांच बालू वाराणसी, झांसी, इलाहाबाद, आगरा और बांदा जिलों में। उद्योग धंधे। नई अवस्थापना एवं औद्योगिक निवेश नीति 2012 के सितंबर 2012 में स्वीकृत की गई। सितंबर 2012 में स्वीकृति की इस नीति में ग्यारह दशमलव दो प्रतिशत वार्षिक औद्योगिक विकास दर प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया। प्रदेश में उद्योगों को बढ़ावा देने एवं निवेश आकर्षित करने के साथ ही इसमें पूर्वांचल, बुंदेलखंड और मध्यांचल को विशेष महत्व प्रदान किया गया है। पूर्वांचल, बुंदेलखंड और मध्यांचल में इकाइयाँ स्थापित करने वाले उद्यमियों को स्टाम्प शुल्क 100 प्रतिशत की छूट दी जाएगी। उत्तर प्रदेश में 16 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हथकरघा एवं वस्त्रोद्योग निदेशालय का गठन किया गया है। सूती वस्त्र उद्योग हथकरघा एवं मिलों की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में तीसरा स्थान है। कानपुर को उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत का मानचेस्टर कहा जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य वस्त्र निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में उत्तर प्रदेश सरकार की एक कंपनी में के रूप में की गई थी। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। अंग्रेजों ने 1903 ईस्वी में प्रतापपुर देवरिया में भारत की पहली चीनी मिल स्थापित की। 1935 ईस्वी में गन्ना विभाग का गठन किया गया। उत्तर प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन 1960 में ईस्वी में किया गया। उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद नगर चूड़ियाँ बनाने हेतु विश्वविख्यात है। उत्तर प्रदेश में चमड़ा उद्योग का प्रमुख केंद्र कानपुर है। राज्य के प्रमुख निर्यातक जोन नोएडा। प्रमुख निर्यातक जोन निर्यात होने वाले उत्पाद नोएडा में रत्न, आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक्स, परिधान, कंप्यूटर हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर, चमड़ा। आगरा संगमरमर, सिल्क, कारपेट, हस्तशिल्प सामान, कलात्मक सामान, बैग। मुरादाबाद आर्ट मेटल वे, वेयर, कलात्मक आभूषण, bone jewellery. Lucknow floriculture, Ayurvedic herbal औषधि, कैमल बोन कार्विंग। कानपुर चमड़ा उत्पाद, सॉफ्टवेयर, रसायन, हैंडलूम, परफ्यूम, फार्मास्यूटिकल, तेल मसाले। वाराणसी रेशम, ऊनी, हस्तशिल्प, लकड़ी के खिलौने। झांसी और ललितपुर पीतल के सामान।
प्रमुख उद्योग चीनी, सूती वस्त्र, चूनी, सॉरी, ऊनी वस्त्र, रेशमी वस्त्र, जूट, कांच, चमड़ा, दिया सलाई, साइकिल, कागज़, सीमेंट, वनस्पति घी, इंजीनियरिंग, विद्युत उपकरण, एल्युमिनियम, हथकरघा, कुटीर उद्योग, ये सारे उत्तर प्रदेश में उद्योग हैं प्रमुख। अब चीनी उद्योग कहाँ कहाँ पे होता है? देवरिया, गोरखपुर, सहारनपुर, बरेली, मेरठ, शाहजहाँपुर। सूती वस्त्र उद्योग हाथरस, लखनऊ, मोदीनगर, इटावा, अलीगढ़ व नैनी, इलाहाबाद। रेशमी वस्त्र उद्योग वाराणसी व इटावा। ऊनी वस्त्र उद्योग कानपुर, मिर्जापुर, गोपीगंज, वाराणसी, शाहजहाँपुर, इलाहाबाद, आगरा व खमरिया। जूट उद्योग कानपुर व सहजनवा गोरखपुर। कांच उद्योग कांच की चूड़ियाँ नैनी, इलाहाबाद, बहजोई, मुरादाबाद, सासनी, अलीगढ़, शिकोहाबाद, फिरोजाबाद, बालाबाली, बिजनौर, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, रामनगर, वाराणसी व हिरनगांव, फिरोजाबाद। चूड़ियों के उत्पादन में फिरोजाबाद का देश में अग्रणी स्थान है। चमड़ा उद्योग उद्योग कानपुर, आगरा व सहारनपुर। जूता निर्माण में आगरा का अग्रणी स्थान है। दिया सलाई उद्योग बरेली, इलाहाबाद व लखनऊ। साइकिल उद्योग आगरा, वाराणसी, लखनऊ, इलाहाबाद तथा कानपुर। वनस्पति घी उद्योग कानपुर, मोदीनगर, गाजियाबाद व अलीगढ़। कागज उद्योग सहारनपुर व लखनऊ। एल्युमिनियम रेणुकूट, मिर्जापुर। सीमेंट उद्योग चुर्क, डल्ला व कचराहट। इंजीनियरिंग उद्योग कानपुर, गाजियाबाद, मेरठ, इलाहाबाद, आगरा, अलीगढ़ तथा बरेली। सिगरेट उद्योग सहारनपुर। कुटुर कुटीर उद्योग हथकरघा उद्योग सूती वस्त्र देवबंद, सहारनपुर, सिकंदराबाद, बुलंदशहर, पिलखुआ, गाजियाबाद, टांडा, फैजाबाद, मऊनाथ भंजन व मुबारकपुर, आजमगढ़, मगहर, गोरखपुर। हथकरघा उद्योग रेशमी वस्त्र का वाराणसी, मिर्जापुर, संडीला, हरदोई, मऊनाथ भंजन, आजमगढ़। पीपल व कलई के बर्तन मुरादाबाद, वाराणसी, हाथरस, हापुड़, फर्रुखाबाद। कालीन का उद्योग मिर्जापुर, आगरा। इत्र व तेल कन्नौज, गाजीपुर, जौनपुर। लकड़ी व नक्काशी नगीना, बिजनौर, सहारनपुर। ताले, चाकू व कैंची अलीगढ़, मेरठ, मथुरा। प्रेस व प्रकाशन आगरा, मथुरा, अलीगढ़, मेरठ। अन्य उद्योग शहर उद्योग अलीगढ़ ताला, मुरादाबाद पीतल के बर्तन, खुर्जा चीनी मिट्टी, बरेली फर्नीचर, मेरठ तेल सॉरी खेल का सामान, आगरा सहारनपुर लोहे का बाट, मेरठ कानपुर लखनऊ बैंड बाजे हारमोनियम तबला बांसुरी, लखनऊ टॉर्च, बनारस सिल्क की साड़ी, लखनऊ चिकन भदोही कारपेट। विशेष आर्थिक क्षेत्र। नोएडा विशेष आर्थिक परिक्षेत्र देश के आठ विशेष आर्थिक परिक्षेत्र में उत्तर भारत का एकमात्र एक्सपोर्टिंग प्रोसेसिंग जोन है। भदोही, वाराणसी, कानपुर, मुरादाबाद और आगरा में विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित किए जा रहे हैं। जनसंख्या। उत्तर प्रदेश जनसंख्या एक दृष्टि में जनसंख्या पुरुष उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह लाख तीन सौ इकतालीस, महिला दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस। भारत की जनसंख्या का कुल प्रतिशत का है सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत। ये जो आंकड़ा है 2011 की जनगणना के अनुसार है। दस की वृद्धि जो है बीस दशमलव दो प्रतिशत का हुई थी इसमें। जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर, साक्षरता दर सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत। कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या की प्रतिशत हिस्सेदारी सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत। कुल जनसंख्या में नगरी की हिस्सेदारी बाईस दशमलव तीन प्रतिशत। लिंगानुपात है प्रति एक हज़ार पुरुषों पर जो महिलाओं की संख्या है वो नौ सौ बारह है, जो कि ग्रामीण में नौ सौ अट्ठारह है और नगरी में जो है आपका आठ सौ चौरानवे है। बाल जनसंख्या बाल जनसंख्या ज़ीरो से छः वर्ष के तक तीन करोड़ सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकतीस, जो कुल जनसंख्या का पंद्रह दशमलव चार प्रतिशत है। बालकों की बाल जनसंख्या एक करोड़ इकसठ लाख पचासी हज़ार पाँच सौ इक्यासी, जो पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। बालिकाओं की बाल जनसंख्या एक करोड़ छियालीस लाख पाँच हज़ार सात सौ पचास, पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत। ग्रामीण बाल जनसंख्या दो करोड़ पचास लाख चालीस हज़ार पाँच सौ तिरासी, सोलह दशमलव एक प्रतिशत। ग्रामीण बालकों की बाल जनसंख्या एक करोड़ इकतीस लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ पंचानवे, सोलह दशमलव दो प्रतिशत। ग्रामीण बालिकाओं की बाल जनसंख्या एक करोड़ उन्नीस लाख चार हज़ार नौ सौ अट्ठासी, सोलह प्रतिशत। नगरीय बाल जनसंख्या संतावन लाख पचास हज़ार सात सौ अठहत्तर, बारह दशमलव नौ प्रतिशत। नगरीय बालकों की बाल जनसंख्या तीस लाख उनचास हज़ार नौ सौ छियासी, तेरह प्रतिशत। नगरीय बालिकाओं की बाल जनसंख्या सत्ताईस लाख सात सौ बासठ, बारह दशमलव नौ प्रतिशत। शिशु लिंगानुपात नौ सौ दो, ग्रामीण में नौ सौ छः, नगरी में आठ सौ पचासी।
अनुसूचित जाति एवं जनजाति। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या चार करोड़ तेरह लाख संतावन हजार छः सौ आठ है। अनुसूचित जाति की दस दस की वृद्धि जो है 2001 से 11 तक 10 साल में सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। अनुसूचित जाति का लिंगानुपात 908 है, जिसमें से ग्रामीण में 912 और नगरी में आठ सौ तेरह, सॉरी, तिरासी। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की प्रतिशत हिस्सेदारी बीस दशमलव सात प्रतिशत। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर, ग्रामीण में दस लाख इकतीस हजार छिहत्तर, नगरी में एक लाख तीन हजार एक सौ संतानवे में। अनुसूचित जनजाति में पुरुष जो है ग्रामीण में है पाँच लाख छब्बीस हजार तीन सौ पंद्रह, नगर में है चौरानवे हजार सात सौ अड़सठ। अनुसूचित जनजाति महिलाएँ जो है पाँच लाख तिरपन हजार एक सौ नब्बे हैं, जिसमें ग्रामीण क्षेत्र में पाँच लाख चार हजार सात सौ इकसठ और नगरी में है अड़तालीस हजार चार सौ उनतीस। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात है नौ सौ बावन, जिसमें से ग्रामीण में नौ सौ उनसठ है और नगरी में आठ सौ चौरासी। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की प्रतिशत जो है जीरो दशमलव छः प्रतिशत है, जो कि ग्रामीण में जीरो दशमलव सात प्रतिशत और नगर में है जो जीरो दशमलव दो प्रतिशत। साक्षरता साक्षरता साक्षर जनसंख्या जो है ग्यारह करोड़ तिरालीस लाख संतानवे हज़ार पाँच सौ पचपन है, जिसमें से पुरुष हैं छः करोड़ बयालीस लाख चौंतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ, महिला जो साक्षर है चार करोड़ इकसठ लाख बासठ हज़ार पाँच सौ इक्यानवे, साक्षरता दर सड़सठ दशमलव सात है, पुरुष साक्षरता जो है सतहत्तर दशमलव तीन है, महिला जो है संतावन दशमलव दो प्रतिशत है, जिसमें से ग्रामीण साक्षरता दर है पैंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, जिसमें से पुरुष जो है छिहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है और महिला जो है अड़तालीस दशमलव चार प्रतिशत। नगरीय साक्षरता दर जो है पचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत है, जिसमें पुरुष अस्सी दशमलव चार प्रतिशत, महिला साठ दशमलव नौ प्रतिशत। उसके बाद है श्रमिक। कुल श्रमिक जो है यहाँ पर है छः करोड़ अंठावन लाख चौदह हजार सात सौ पंद्रह। कार्य सहभागिता दर जो है बत्तीस दशमलव नौ प्रतिशत है, जिसमें से ग्रामीण तैंतीस दशमलव चार प्रतिशत, नगरीय जो है इकतीस दशमलव दो प्रतिशत। कुल किसान एक करोड़ नब्बे लाख संतावन हजार आठ सौ अट्ठासी हैं। कुल श्रमिकों में किसानों का प्रतिशत उनतीस प्रतिशत, जिसमें से ग्रामीण है पैंतीस दशमलव छः प्रतिशत, नगरीय है चार प्रतिशत।
उत्तर प्रदेश जनसंख्या तथ्य सार। जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस थी, जिसमें पुरुषों की जनसंख्या दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस है और महिला की जनसंख्या नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस है। उत्तर प्रदेश में भारत की सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। उत्तर प्रदेश भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या विश्व के पाँचवें सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश ब्राज़ील की जनसंख्या की लगभग बराबर है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद है, जिसमें उनसठ लाख चौवन हज़ार तीन सौ इक्यानवे और सबसे कम जनसंख्या वाला जो जिला है महोबा है, आठ लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ अंठावन। उत्तर प्रदेश के अधिकतम जनसंख्या वाले तीन जिले इलाहाबाद उनसठ लाख चौवन हज़ार तीन सौ इक्यानवे, मुरादाबाद सैंतालीस लाख बहत्तर हज़ार छः, गाजियाबाद छियालीस लाख इक्यासी हज़ार छः सौ पैंतालीस। उत्तर प्रदेश के न्यूनतम जनसंख्या वाले तीन जिले महोबा आठ लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ अंठावन, चित्रकूट नौ लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ तीस, हमीरपुर ग्यारह लाख चार हज़ार दो सौ पचासी। उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक पुरुष जनसंख्या वाले तीन जिले इलाहाबाद इकतीस लाख इकतीस हज़ार आठ सौ सात, मुरादाबाद पच्चीस लाख तीन हज़ार एक सौ छियासी, गाजियाबाद चौबीस लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ चौंतीस। उत्तर प्रदेश के सबसे कम पुरुष जनसंख्या वाले तीन जिले महोबा चार लाख छियासठ हज़ार तीन सौ अंठावन, चित्रकूट पाँच लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ इक्कीस, हमीरपुर पाँच लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस। उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक महिला जनसंख्या वाले तीन जिले इलाहाबाद अट्ठाईस लाख बाईस हज़ार पाँच सौ चौरासी, आजमगढ़ तेईस लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ नौ, जौनपुर बाईस लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ उनतालीस। उत्तर प्रदेश के सबसे कम महिला जनसंख्या वाले तीन जिले महोबा चार लाख नौ हज़ार छः सौ, चित्रकूट चार लाख चौंसठ हज़ार नौ, हमीरपुर पाँच लाख दस हज़ार सात सौ अड़तालीस। दस की वृद्धि दर 2001-2011 के अनुसार जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में दस की वृद्धि बीस दशमलव दो प्रतिशत की रही है, जिसमें से नगरीय दस की वृद्धि अट्ठाईस दशमलव आठ प्रतिशत और ग्रामीण दस की वृद्धि अठारह प्रतिशत रही है। सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वाले तीन जिले गौतम बुद्ध नगर उनचास दशमलव एक प्रतिशत, गाजियाबाद इकतालीस दशमलव तीन प्रतिशत, श्रावस्ती तीस दशमलव पाँच प्रतिशत। सबसे कम दस की वृद्धि वाले तीन जिले कानपुर नगर नौ दशमलव नौ प्रतिशत, हमीरपुर ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत, बागपत ग्यारह दशमलव नौ प्रतिशत।
लिंगानुपात। जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात 1000 पुरुषों में 912 महिलाओं का है, जो 2001 के आठ से 14 अधिक है। राज्य में सबसे अधिक लिंगानुपात जौनपुर 1024 है और सबसे कम लिंगानुपात गौतम बुद्ध नगर आठ सौ इक्यावन है। सबसे अधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले जौनपुर 1024, आजमगढ़ 1019, देवरिया 1017। सबसे कम लिंगानुपात वाले तीन जिले गौतम बुद्ध नगर आठ सौ इक्यावन, बागपत हमीरपुर आठ सौ इकसठ, कानपुर नगर आठ सौ बासठ। जनसंख्या घनत्व। जनगणना 2011 के आंकड़ा के अनुसार उत्तर प्रदेश में जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति एक वर्ग किलोमीटर का है, जो 2001 में 690 व्यक्ति से एक सौ उनतालीस व्यक्ति अधिक है। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व गाजियाबाद तीन हज़ार नौ सौ इकहत्तर व्यक्ति और सबसे कम जनसंख्या घनत्व ललितपुर दो सौ बयालीस व्यक्ति का है। धार्मिक जनगणना 2011 के धार्मिक जनगणना के आंकड़ों के स्पष्ट होता है कि उत्तर प्रदेश राज्य की कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह सौ, सॉरी, बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है, जिसमें से पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हज़ार छः सौ चौवन, जिस, जिसका प्रतिशत उन्यासी दशमलव सात तीन प्रतिशत हिंदू है, वहीं तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हज़ार नौ सौ सड़सठ उन्नीस दशमलव दो प्रतिशत मुस्लिम जनसंख्या है। बड़े शहरों में शामिल गाजियाबाद में सर्वाधिक हिंदू हैं। गाजियाबाद में कुल हिंदुओं की हिस्सेदारी बयासी दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत है, वहीं मुस्लिम चौदह प्रतिशत हैं, सिख जीरो दशमलव नौ छः प्रतिशत, ईसाई जीरो दशमलव सात आठ प्रतिशत, जैन जीरो दशमलव सात एक प्रतिशत तथा बौद्ध धर्म जनसंख्या जीरो दशमलव एक पाँच मात्र है। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में पचहत्तर प्रतिशत से अधिक हिंदुओं की जनसंख्या वाले जिले गाजियाबाद, झांसी, आगरा, कानपुर, गोरखपुर तथा इलाहाबाद है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ की एक चौथाई से ज़्यादा जनसंख्या मुस्लिम है। राज्य के बड़े शहरों में सर्वाधिक अट्ठाईस लाख सत्रह हज़ार एक सौ पाँच जनसंख्या वाले लखनऊ महानगरों में बीस लाख छब्बीस हज़ार दो सौ छिहत्तर, जो कि इकहत्तर दशमलव सात प्रतिशत हिंदू और सात लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ उनतीस छब्बीस प्रतिशत मुस्लिम रहते हैं। प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के शहर क्षेत्र में सत्तर दशमलव एक प्रतिशत हिंदू है, जबकि मुस्लिमों का प्रतिशत उनतीस प्रतिशत है। सहारनपुर नगर निगम ऐसा क्षेत्र है जहाँ की कुल जनसंख्या में पचास दशमलव नौ प्रतिशत हिंदू हैं, जबकि मुस्लिमों की हिस्सेदारी छियालीस प्रतिशत है। मुरादाबाद नगर निगम क्षेत्र में सर्वाधिक सैंतालीस प्रतिशत मुसलमान रहते हैं, यहाँ हिंदुओं की जनसंख्या इक्यावन दशमलव सात प्रतिशत है।
अलीगढ़ नगर निगम क्षेत्र में भी मुस्लिम समाज की जनसंख्या तिरालीस प्रतिशत है, जबकि हिंदुओं की पचपन दशमलव चार प्रतिशत है। उपयुक्त आंकड़ों को देखा जाए तो यह ज्ञात होता है कि सूबे में 80 या 80 प्रतिशत से ऊपर हिंदुओं की संख्या वाले मात्र तीन शहर हैं, जो क्रमशः गाजियाबाद, झांसी और आगरा हैं। सत्तर से ऊपर किंतु 80 प्रतिशत से कम हिंदू वाले जिलों की संख्या पाँच है, जिनमें कानपुर, गोरखपुर, इलाहाबाद, लखनऊ, वाराणसी जिले आते हैं। जो 50 या 70 प्रतिशत हिंदू वाले जिलों की संख्या छः है। सूबे में 40 प्रतिशत या अधिक मुस्लिम जिलों की संख्या तीन है, जिनमें सर्वाधिक मुस्लिम प्रतिशत मुरादाबाद सैंतालीस प्रतिशत है, तत्पश्चात सहारनपुर व अलीगढ़ का स्थान आता है। इसी प्रकार उत्तर प्रदेश के बड़े शहरों में ईसाई, सिख, बौद्ध, जैन की प्रतिशत अत्यधिक कम ही है। उत्तर प्रदेश के सभी धर्मों के आंकड़े स्पष्ट हैं कि उत्तर प्रदेश की संपूर्ण जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस तथा महिला जनसंख्या नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस है। कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत सैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। एक ओर जहाँ हिंदुओं की सूबे में सबसे अधिक जनसंख्या, वही दूसरी ओर बौद्ध धर्म की जनसंख्या सबसे कम है। लेकिन यह अजीब विडंबना है कि हिंदू जनसंख्या अधिक होते हुए भी महिलाओं का प्रतिशत सैंतालीस दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत है। वहाँ बौद्ध धर्म में महिलाओं का कुल जनसंख्या प्रतिशत सैंतालीस दशमलव नौ एक है। ईसाई धर्म में महिलाओं का प्रतिशत सर्वाधिक अड़तालीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। इसके बाद मुस्लिम धर्म में स्थान आता है, जिसमें महिलाओं का प्रतिशत अड़तालीस दशमलव तीन आठ है। वो तीसरे तथा चौथे स्थानों पर क्रमशः जैन तथा बौद्ध धर्म का जो सैंतालीस दशमलव नौ छः प्रतिशत एवं सैंतालीस दशमलव नौ एक प्रतिशत सभी धर्मों में महिलाओं के प्रतिशत के लिहाज से सबसे अंतिम पायदान पर सिख धर्म है, जो मात्र छियालीस दशमलव नौ चार प्रतिशत है। बड़े शहरों में कुल जनसंख्या जनसंख्या में विभिन्न धर्मों की हिस्सेदारी आंकड़े प्रतिशत में। तो गाजियाबाद जो है इसमें प्रतिशत जो है हिंदू का है बयासी प्रतिशत है, मुस्लिम चौदह, ईसाई जीरो दशमलव सात आठ, सिख जीरो दशमलव नौ छः, बौद्ध जीरो दशमलव एक पाँच, जैन जीरो दशमलव एक सात। तो जनसंख्या जो है झांसी में हिंदू जो है, मैं हिंदू का बता दे रहा हूँ, इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत, मुस्लिम सत्रह, आगरा में है अस्सी दशमलव सात जीरो प्रतिशत, मुस्लिम पंद्रह, कानपुर में अठहत्तर प्रतिशत, मुस्लिम बीस प्रतिशत है, गोरखपुर में सतहत्तर दशमलव नौ एक प्रतिशत, सॉरी नौ जीरो, मुस्लिम इक्कीस प्रतिशत, इलाहाबाद में है छिहत्तर प्रतिशत, मुस्लिम बाईस प्रतिशत, लखनऊ में हिंदू इकहत्तर दशमलव सात जीरो प्रतिशत, मुस्लिम बीस छब्बीस प्रतिशत, वाराणसी में सत्तर दशमलव एक जीरो प्रतिशत हिंदू, मुस्लिम उनतीस प्रतिशत, फिरोजाबाद में बासठ दशमलव चार जीरो प्रतिशत हिंदू, मुस्लिम चौंतीस प्रतिशत।
मेरठ में जो है हिंदू जो है इकसठ प्रतिशत है लगभग, मुस्लिम छत्तीस प्रतिशत। बरेली में हिंदू अंठावन दशमलव छः जीरो, हिंदू सॉरी मुस्लिम उनतीस प्रतिशत। अलीगढ़ में हिंदू पचपन दशमलव चार जीरो, मुस्लिम तिरालीस प्रतिशत। मुरादाबाद में हिंदू इक्यावन दशमलव सात जीरो प्रतिशत, मुस्लिम सैंतालीस प्रतिशत। सहारनपुर में जो है पचास दशमलव नौ जीरो प्रतिशत हिंदू और मुस्लिम छियालीस प्रतिशत। अन्य की जो जनसंख्या छोटी है, आप यहाँ पे वीडियो में देख के अपना याद कर लीजिएगा। डेटा जो है जल्दी याद नहीं होता है मुँह से। शिक्षा साक्षरता की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में स्थान नीचे से पांचवा है। देश की तरह उत्तर प्रदेश में जो शिक्षा प्रणाली प्रचलित है वह अधिकांशतः कोठारी आयोग की संस्तुतियों पर आधारित है। शिक्षा के संबंध में दी गई कोठारी आयोग की संस्तुतियों में उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था। शिक्षा आयोगों ने डिग्री तक पहुँचने वाले पंद्रह वर्ष के दस प्लस दो प्लस तीन एक समान ढांचे का सुझाव दिया था। राज्य में उन्नीस सौ बहत्तर तक शिक्षा निदेशक के अंतर्गत प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च तथा प्रशिक्षण स्तर की शिक्षा संचालित थी। शिक्षा के बढ़ते कार्यों व उसमें नए नए सुधारों को ध्यान में रखते हुए उन्नीस सौ बहत्तर में शिक्षा निदेशालयों को तीन भागों में बांटकर अलग अलग शिक्षा निदेशक, बेसिक शिक्षा निदेशक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा निदेशक के पदों पर सृजन किया गया। प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थाओं के गतिशील एवं प्रभावी नियंत्रण देने के उद्देश्य उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई तथा इसके लिए अलग से एक निदेशक की नियुक्ति की गई। प्राथमिक शिक्षा प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु महत्वपूर्ण परियोजनाएँ संचालित की गई जो इस प्रकार हैं। विद्यालय में मध्याह्न भोजन योजना का राष्ट्रीय कार्यक्रम, सर्व शिक्षा अभियान में भारत सरकार का अंशदान पैंसठ प्रतिशत तथा राज्य सरकार का अंशदान पैंतीस प्रतिशत। कक्षा एक से आठ तक बालक एवं बालिकाओं को नवीन शिक्षा प्रणाली एवं प्रणाली द्वारा शिक्षा प्रदान किए जाने के उद्देश्य से आधुनिक पद्धति पर आधारित लखनऊ और सैफई में एक एक अभिनव विद्यालय की स्थापना की गई। शिक्षा मित्र योजना का उद्देश्य प्राथमिक विद्यालयों में निर्धारित मानकानुसार अध्यापक छात्र अनुपात को बनाए रखने एवं ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ही ग्राम में शिक्षा से जोड़ने के लिए शिक्षा मित्र योजना का कार्यान्वयन 2001-2001 से प्रारंभ किया गया।
निःशुल्क पाठ्य पुस्तक की व्यवस्था के अंतर्गत सभी परिषदीय विद्यालयों में एक से आठ तक के समस्त बच्चों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध कराने की व्यवस्था। निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण के अंतर्गत बेसिक शिक्षा परिषदीय प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों एवं अशासकीय सहायता प्राप्त उच्च प्राथमिक विश्व सॉरी विद्यालयों में अध्ययनरत गरीबी रेखा के ऊपर बालकों को प्रति बालकों बालक दो सेट निःशुल्क यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म उपलब्ध कराने की व्यवस्था है। माध्यमिक शिक्षा वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर तक प्राथमिक एवं माध्यमिक स्तर की शिक्षा शिक्षा निदेशक उत्तर प्रदेश के निमंत्रण सॉरी नियंत्रण में थी। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का अलग से गठन कर दिया। इसी के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में बहत्तर से माध्यमिक शिक्षा का संचालन किया जा रहा है। उन्नीस सौ बयासी में इलाहाबाद में माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड का गठन किया गया। इसका काम राज्य के माध्यमिक विद्यालयों के लिए शिक्षकों का चयन करना। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश इलाहाबाद संभवतः देश की सबसे बड़ी परीक्षा लेने वाली संस्था है। कन्या विद्याधन योजना का उद्देश्य प्रदेश में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु आर्थिक दशा से कमजोर परिवारों की ऐसी छात्राएँ जिन्होंने इंटर की परीक्षा या इसके समकक्ष कोई भी परीक्षा उत्तीर्ण कर ली हो, उन्हें उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक मुश्त तीस हजार रुपये की आर्थिक राशि दी जाती थी। पढ़ें बेटियां पढ़ें बढ़े बेटियां योजना के अंतर्गत प्रदेश में आर्थिक कारणों से शिक्षित से शिक्षा से वंचित समस्त वर्गों की गरीबी रेखा से नीचे और अंत्योदय परिवारों की छात्राओं को हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के उपरांत कक्षा ग्यारह में प्रवेश लेकर अध्ययनरत का छात्राओं को प्रोत्साहन स्वरूप मुश्त तीस हजार रुपये धनराशि प्रदान करने हेतु योजना वर्ष 2012-13 से शुरू की गई। उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा निदेशालय उत्तर प्रदेश इलाहाबाद द्वारा उच्च शिक्षा का संचालन किया जाता है। उच्च शिक्षा के नियंत्रण और निर्देशन हेतु सन उन्नीस सौ बहत्तर में उच्च शिक्षा निदेशालय की इलाहाबाद में स्थापना की गई। राज्य के प्रमुख विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तासी, काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी 1916, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ 1921, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ अठारह सौ नवासी, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय रायबरेली 2013, रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्वविद्यालय झांसी 2010। अब एक केंद्रीय विद्यालय थे छः, अब आते राज्य विश्वविद्यालय पे।
लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ 1921, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा 1927, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर उन्नीस सौ सत्तावन, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी उन्नीस सौ अंठावन, छत्रपति जी छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर उन्नीस सौ पैंसठ, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ उन्नीस सौ पैंसठ, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी उन्नीस सौ चौहत्तर, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी उन्नीस सौ पचहत्तर, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद उन्नीस सौ पचहत्तर, महात्मा गांधी ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली उन्नीस सौ पचहत्तर, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर उन्नीस सौ सत्तासी, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ 2001, गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2002, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विश्वविद्यालय लखनऊ 2005, उत्तर प्रदेश विकलांग उद्धार डॉक्टर शकुंतला मिश्रा विश्वविद्यालय लखनऊ 2008, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय लखनऊ 2010, मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय गोरखपुर 2013, सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर 2015, उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा 2016, हरकोट बटलर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर 2016, जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय बलिया 2016। मुक्त विश्वविद्यालय एक ही है, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय इलाहाबाद उन्नीस सौ अंठानवे, डीम्ड यूनिवर्सिटी डीम्ड विश्वविद्यालय, दयालबाग एजुकेशन शिक्षण संस्थान दयालबाग आगरा उन्नीस सौ इक्यासी, पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्था इज्जत नगर बरेली उन्नीस सौ तिरासी, केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान सारनाथ वाराणसी उन्नीस सौ नवासी, Allahabad agriculture institute Naini Allahabad 2000, Indian institute of information technology Allahabad 2000, Bhatkhande music institute Lucknow 2001, राष्ट्रीय सूचा सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान इलाहाबाद 2002, जेपी सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नोएडा 2004, शोभित अभियांत्रिक एवं प्रौद्योगिकी संस्थान मेरठ 2006, नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय इलाहाबाद 2008, निजी विश्वविद्यालय इंटीग्रल विश्वविद्यालय कुर्सी रोड लखनऊ 2004, एमिटी विश्वविद्यालय नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2005, मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय रामपुर 2006, मंगलायतन विश्वविद्यालय अलीगढ़ 2006, स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय मेरठ 2008, तीर्थंकर महावीर विश्वविद्यालय मुरादाबाद 2008, शारदा विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2009, जीएलए विश्वविद्यालय मथुरा 2010, इन्वर्टिस विश्वविद्यालय बरेली 2010, मोनाड विश्वविद्यालय हापुड़ 2010, नोएडा इंटरनेशनल विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2010, आईएफटीएस विश्वविद्यालय ओंकार धाम लोधीपुर राजपूत दिल्ली रोड मुरादाबाद 2010, वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय गजरौला ज्योतिबा फुले नगर 2010, बाबू बनारसी दास विश्वविद्यालय लखनऊ 2010, गलगोटियाज विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2011, शिव नाडर विश्वविद्यालय दादरी गौतम बुद्ध नगर 2011, श्री रामस्वरूप मेमोरियल विश्वविद्यालय बाराबंकी 2012, दी ग्लोकल यूनिवर्सिटी सहारनपुर 2012, शोभित विश्वविद्यालय सहारनपुर 2012, बेनेट विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2016, एरा विश्वविद्यालय लखनऊ 2016, आईआईएमटी विश्वविद्यालय मेरठ 2016। प्राविधिक शिक्षा। राज्य में अठहत्तर सरकारी पॉलिटेक्निक, उन्नीस अनुमादित अनुदानित पॉलिटेक्निक, दो सौ चौंतीस निजी पॉलिटेक्निक संचालित हैं। वर्तमान में प्राविधिक शिक्षा विभाग के अधीन ग्यारह स्नातक और स्नातकोत्तर स्तरीय स्वायत्तशासी संस्थाएँ, तीन सौ इकतीस डिप्लोमा स्तरीय संस्थाएँ संचालित हैं। 2000 ईस्वी में लखनऊ में उत्तर प्रदेश प्राविधिक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। 2010 ईस्वी में महामाया प्राविधिक विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर की स्थापना की गई। 2010 ईस्वी में उत्तर प्रदेश प्राविधिक विश्वविद्यालय का नाम बदलकर गौतम बुद्ध प्राविधिक विद्यालय विश्वविद्यालय लखनऊ कर दिया गया। चिकित्सा शिक्षा। प्रदेश में मेडिकल शिक्षा प्रदान करने तथा जनता को स्वास्थ्य संबंधित सुविधाएँ प्राप्त करने के लिए मेडिकल विश्वविद्यालय तथा मेडिकल कॉलेज हैं, जिनका विवरण इस प्रकार है। मेडिकल विश्वविद्यालय स्थापना वर्ष। किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय लखनऊ, छत्रपति साहू जी महाराज चिकित्सा विश्वविद्यालय दो हज़ार दो, किंग जॉर्ज दंत विज्ञान विश्वविद्यालय लखनऊ 2004, doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science Lucknow 2004, Sanjay Gandhi स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान संस्था लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय 2002, धन्वंतरी चिकित्सा विश्वविद्यालय Lucknow 2002, medical college Sarojini Naidu medical college एवं चिकित्सा आगरा अठारह सौ चौवन, गणेश शंकर विद्यार्थी स्मारक मेडिकल कॉलेज कानपुर उन्नीस सौ छप्पन, मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज इलाहाबाद उन्नीस सौ इकसठ, लाला लाजपत राय स्मारक मेडिकल कॉलेज मेरठ उन्नीस सौ तिरसठ, महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज झांसी उन्नीस सौ पैंसठ, बाबा राघवदास मेडिकल कॉलेज गोरखपुर उन्नीस सौ उनहत्तर, लक्ष्मीपत सिंघानिया हृदय रोग संस्थान कानपुर उन्नीस सौ पचहत्तर, नर्सिंग कॉलेज कानपुर उन्नीस सौ बहत्तर, वाराणसी व अलीगढ़ मेडिकल कॉलेज वाराणसी और अलीगढ़ विश्वविद्यालय संबद्ध है। राज्य में आठ आयुर्वेदिक, सात होम्योपैथिक तथा दो यूनानी मेडिकल कॉलेज हैं। राज्य में सात होम्योपैथिक चिकित्सा महाविद्यालय लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, फैजाबाद, गाजीपुर, आजमगढ़ एवं मुरादाबाद जिलों में स्थित है। निजी क्षेत्र में स्थापित तीन होम्योपैथिक महाविद्यालय गौतम बुद्ध नगर, आगरा और इलाहाबाद में स्थित हैं। राज्य में आठ राजकीय आयुर्वेद कॉलेज लखनऊ, पीलीभीत, झांसी, बरेली, मुजफ्फरनगर, अतर्रा, बादा, हंडिया, इलाहाबाद तथा वाराणसी में स्थित है। राज्य में राजकीय यूनानी कॉलेज लखनऊ तथा इलाहाबाद में है। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने वह 2016-17 में बजट पेश करते हुए बताया कि कन्नौज, आजमगढ़, जालौन, सहारनपुर में नए मेडिकल कॉलेज प्रारंभ किए जा चुके हैं, जबकि बांदा, जौनपुर, चंदौली और बदायूं में निर्माणाधीन है। बिजनौर के नजीबाबाद में भी मेडिकल कॉलेज स्थापित करने का निर्माण लिया गया है। इन कॉलेजों की स्थापना के पश्चात प्रदेश में राजकीय मेडिकल की संख्या जो है सोलह हो जाएगी। परिवहन संचार, परिवहन Uttar Pradesh में परिवहन मुख्य साधन है। सड़क परिवहन, रेल परिवहन, वायु परिवहन, जल परिवहन। सड़क परिवहन Uttar Pradesh में सर्वप्रथम राष्ट्रीयकृत परिवहन 15 मई उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रारंभ हुआ। वर्ष 2012-13 में राजस्व ग्रामों के बहुमुखी विकास हेतु प्रदेश में डॉक्टर राम मनोहर मनोहर लोहिया सम, समग्र ग्राम विकास योजना प्रारंभ की गई। यमुना एक्सप्रेसवे पूर्व नाम ताज एक्सप्रेसवे Uttar Pradesh के गौतम बुद्ध नगर ग्रेटर नोएडा से शुरू होकर अलीगढ़, मथुरा, हाथरस होते हुए आगरा तक जाता है। एशिया का सबसे लंबा साइकिल हाईवे इटावा आगरा के मध्य 207 किलोमीटर है। देश का सबसे लंबा six lane greenfield expressway Agra Lucknow के मध्य 302 किलोमीटर है। सड़क परिवहन परिवहन के साधनों में सबसे महत्वपूर्ण साधन है। Uttar Pradesh में सड़कों का जाल बिछा हुआ है। Uttar Pradesh राज्य सड़क परिवहन निगम का गठन 1 जून उन्नीस सौ बहत्तर को किया गया था। इसका मुख्यालय लखनऊ में है। Uttar Pradesh परिवहन निगम का केंद्रीय कार्यशाला एवं प्रशिक्षण संस्थान कानपुर में स्थित है। Uttar Pradesh राज्य सड़क परिवहन निगम को 10 क्षेत्र में बांटा गया है। आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद, बरेली, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, टनकपुर, वाराणसी। नौ बड़े नगरों में महानगर बस सेवा की व्यवस्था की गई। इन नगरों में आगरा, लखनऊ, इलाहाबाद, वाराणसी, गोरखपुर, मुरादाबाद, बरेली, मेरठ, गाजियाबाद शामिल है। प्रत्येक क्षेत्र का एक महाप्रबंधक होता है, एक आयुक्त होता है जो समन्वयन का काम करता है। निगम का एक अध्यक्ष होता है।
प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राजमार्ग एन एच टू है, जो दिल्ली से कोलकाता तक इसकी लंबाई 770 किलोमीटर है। जनरथ सेवा निगम द्वारा राजधानी लखनऊ से राज्य के कई जिला मुख्यालयों तक कम किराए वाली वातानुकूलित जनरथ बसों का संचालन किया जा रहा है। लोहिया ग्रामीण बस सेवा निगम द्वारा प्रदेश के ग्रामीण सेवाओं में सस्ती सुलभ यात्रा फरवरी दो हज़ार मार्च शुरू की गई। इस सेवा के तहत किराया सामान्य बसों में 25 प्रतिशत कम रखा गया। रेडियो टैक्सी सेवा प्रदेश के नगर निगम वाले नगरों में निजी क्षेत्रों, क्षेत्र के माध्यम से सुरक्षित, आरामदायक, वातानुकूलित परिवहन साधन उपलब्ध कराने उद्देश्य सर्वप्रथम 22 नवंबर 2013 को लखनऊ से यह शुरू किया गया। राज्य में राष्ट्रीय मार्गों का नवीनीकरण प्रत्येक तीन वर्ष बाद, राज्य मार्गों का पाँच वर्ष बाद, मुख्य जिला मार्गों का छः वर्ष बाद तथा अन्य जिला मार्गों, ग्रामीण मार्गों का आठ वर्ष बाद किया जाएगा। प्रत्येक वर्ष एक हज़ार किलोमीटर नहर पटरियों को पक्का किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सड़क सुरक्षा नीति 2014 प्रदेश में सड़क दुर्घटनाओं का रोकथाम एवं यातायात प्रबंधन हेतु 22 सितंबर 2014 को उत्तर प्रदेश सड़क सुरक्षा नीति 2014 लागू की गई। उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जहाँ सड़क सुरक्षा नीति लागू की गई। सड़क सुरक्षा नीति के तहत न्यूजीलैंड सहयोग से हाईवे पुलिस का गठन किया जा रहा है, किया जा चुका है। उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम गलियारों को छह लेन की सड़कें प्रदेश के झांसी में एक दूसरे से काटती हैं। सिलचर से चलने वाली छह लेन की सड़क सड़क प्रदेश में पूर्व से प्रवेश करने पर लखनऊ तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 28 और लखनऊ के बाद झांसी तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 25 का अनुसरण करती हैं। विधानसभा विधान परिषद क्षेत्र सड़क निर्माण योजना, इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक विधानसभा परिषद क्षेत्र के ग्रामीण या शहरी भाग में पाँच किलोमीटर तक सड़कों का निर्माण सदस्यों की अनुमति से किया जाता है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई 8,711 किलोमीटर है, जो देश का प्रथम स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में होकर गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या टू है। यमुना एक्सप्रेसवे, यमुना एक्सप्रेसवे पूर्व नाम ताज एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा जिलों से होकर गुजरता है। एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच तीन सात किलोमीटर लंबा यह छः लेन आठ लेन तक परिवर्तनीय एक्सप्रेसवे ग्रेटर नोएडा को आगरा से जोड़ता है। यह भारत का सबसे लंबा छः लेन कंट्रोल्ड एक्सप्रेसवे स्ट्रेच है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे छः लेन वाले इस एक्सप्रेसवे की लंबाई लगभग 302 किलोमीटर है।
Agra Lucknow expressway Agra, Firozabad, Mainpuri, Etawah, Auraiya, Kannauj, Kanpur Nagar, Hardoi, Unnao एवं लखनऊ जिलों से गुजरता है। इस एक्सप्रेसवे से आगरा लखनऊ के मध्य सड़क मार्ग से लगने वाला यात्रा समय लगभग आधा हो जाएगा। देश की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 30 मार्च 2018 को गाजियाबाद ज़िले में एलिवेटेड रोड छः लेन का उद्घाटन किया। यह देश का सबसे लंबी एलिवेटेड रोड है। यह यह एलिवेटेड रोड यूपी गेट से करहैडा राजनगर एक्सटेंशन तक निर्मित है। इस रोड की औसत गति 80 किलोमीटर प्रति घंटा से वाहन चलाने की अनुमति है। Eastern peripheral expressway, eastern peripheral expressway का पीएम मोदी द्वारा 27 मई 2018 को उद्घाटन किया गया। उद्घाटन दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे व 9 किलोमीटर के पहले खंड पर किया गया। यह एक्सप्रेसवे सोनीपत, बागपत, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, फरीदाबाद और पलवल को जोड़ता है। यह सोलर पावर से लैस देश का पहला एक्सप्रेसवे है। यह नेशनल हाईवे टू के अंतर्गत है। ग्यारह हज़ार करोड़ में बना यह एक्सप्रेसवे छः लेन का है। दोनों तरफ़ चार लेन हाईवे, चौदह लेन का पहला एक्सप्रेसवे है। 500 रिकॉर्ड दिनों में बनाया गया। सबसे तेज एक्सप्रेसवे 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ी चलाने की अनुमति। उत्तर प्रदेश से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या कहाँ से कहाँ तक? उत्तर प्रदेश में कुल लंबाई किलोमीटर में। N S two Delhi Mathura Agra Kanpur Allahabad Varanasi Kolkata 770 kilometre. N S three Agra Gwalior Indore Nashik Mumbai. इसका डेटा जो है ये इनसफिशियंट है। इसको जो है एक सेकेंड, कुल लंबाई हम नहीं बताते, बस बताते कि कहाँ कहाँ पर है। N S seven Varanasi Mangwana Rewa Kanyakumari. N S eleven Agra Jaipur Bikaner. N S twenty four Delhi Bareilly Lucknow. N S twenty five Lucknow Kanpur Jhansi Shivpuri. N S twenty six Jhansi Laknadev. N S twenty seven Allahabad Mangwana. N S twenty eight Lucknow Varanasi. N S twenty nine Gorakhpur Ghazipur Varanasi. N S fifty six Lucknow Varanasi. N S fifty eight Ghaziabad Meerut Haridwar Mana Darra.
N H eighty six Kanpur Dehat Dewas, N H eighty seven Rampur Nainital, N H ninety one Ghaziabad Kanpur, N H ninety two Bhogaon Gwalior, N H ninety three Agra Aligarh Chandausi Moradabad, N H ninety six Faizabad Sultanpur Pratapgarh Allahabad, N H ninety seven Ghazipur Jamania Syed Raja. Uttar Pradesh में लोक निर्माण विभाग की सड़क की कुल लंबाई एक लाख छियालीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस किलोमीटर है। इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई तीन हज़ार आठ सौ बीस किलोमीटर है। प्रांतीय राजमार्ग की लंबाई आठ हज़ार तीन सौ इक्यानवे किलोमीटर है। अन्य जिलों की सड़कों की लंबाई एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ छब्बीस किलोमीटर है। ग्रामीण सड़कों की लंबाई है एक लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर। रेल परिवहन। भारतीय रेल व्यवस्था एशिया की दूसरी सबसे बड़ी तथा विश्व की चौथी सबसे बड़ी व्यवस्था है। यह देश का सबसे बड़ा शासकीय प्रतिष्ठान है। 31 मार्च 2017 तक राज्य में रेल मार्गों की कुल जनसंख्या नौ हज़ार एक सौ सड़सठ किलोमीटर है। देश के सत्रह रेलवे जोनों में से दो जोनों का मुख्यालय उत्तर प्रदेश में है। पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर, उत्तर मध्य रेलवे इलाहाबाद। राज्य में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी में स्थित है। रेलवे सुरक्षा आयोग का मुख्यालय लखनऊ में है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा ट्रांसपोर्ट नगर से चार बाग लखनऊ मेट्रो का उद्घाटन 5 सितंबर 2017 को किया गया। मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन किया गया। वायु परिवहन। इलाहाबाद में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र है। यहीं हवाई अड्डा विद्यालय तथा संचार विद्यालय भी है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी फुर्सतगंज रायबरेली में है। गोरखपुर नगर में सामरिक महत्व का वायुसेना हवाई अड्डा स्थित है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे, हवाई अड्डा स्थान या नगर। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अमौसी हवाई अड्डा लखनऊ में है। चकेरी हवाई अड्डा कानपुर में है। बमरौली हवाई अड्डा इलाहाबाद में है। खेरिया हवाई अड्डा आगरा में है। हिंडन हवाई अड्डा गाजियाबाद में है। बरेली हवाई अड्डा बरेली में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बाबतपुर में है, जो कि बनारस में पड़ता है। सरसावा हवाई अड्डा सहारनपुर में है। फैजाबाद एयरपोर्ट फैजाबाद अयोध्या में है। झांसी हवाई अड्डा झांसी में है। Doctor B R Ambedkar airport Meerut में है। सैफई एयरपोर्ट फ्लाइंग स्कूल के रूप में विकसित।
जल परिवहन। प्रदेश की गंगा, यमुना, घाघरा तथा गोमती नदियों में नौका वाहन की व्यवस्था है। इलाहाबाद से हल्दिया पश्चिम बंगाल के मार्ग में, मार्ग को भारत सरकार ने राष्ट्रीय जल जल मार्ग एक घोषित किया है, जो देश का सर्वाधिक लंबा के ट्वेंटी किलोमीटर आंतरिक जलमार्ग है। यह नदी से होकर गुजरता है। संचार के साधन। संचार के साधनों में मुख्य रूप से डाक सेवा एवं दूरभाष सेवाएँ आती हैं। सन 2009-10 के आंकड़ों के अनुसार राज्य में डाकघरों की संख्या सत्रह हज़ार छः सौ छाछठ की है। सरकार द्वारा डाक को द्रुतगामी बनाने के लिए उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पिन कोड के आधार पर प्रदेश के डाकघरों का पिन कोड निर्धारित किया गया है। मार्च उन्नीस सौ चौवन में आगरा एवं कोलकाता के मध्य टेलीग्राफ द्वारा संदेश भेजे जाने से उत्तर प्रदेश में भी दूरसंचार युग आरंभ हुआ। भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल की मोबाइल सेवा शुभारंभ 19 अक्टूबर 2002 ईस्वी को किया गया। भारत में सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा 18 फरवरी 1911 ईस्वी को इलाहाबाद से नैनी के बीच प्रारंभ की गई। उत्तर प्रदेश का राज्य सूचना केंद्र लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम लिमिटेड की स्थापना 10 सितंबर 1975 को की गई थी। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा प्रदेश के सांस्कृतिक, पर्यटन, कृषि, साहित्यिक, औद्योगिक, ग्राम्य विकास तथा अन्य विकास संबंधित विषयों पर वृत्तचित्र एवं वर्तमान घटनाक्रम पर समाचार चित्र निर्मित करने का कार्य किया जाता है। वन्य राष्ट्रीय अभयारण्य एवं उद्यान। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कुल भौगोलिक क्षेत्र के तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत भूभाग पर वन होने चाहिए। भारतीय वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल अभिलिखित वन क्षेत्र चौदह हजार छः सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का छः दशमलव जीरो नौ प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्रों को बढ़ाने के लिए बरेली, पीलीभीत, बिजनौर, मेरठ, बदायूं और सहारनपुर जिलों में हाईटेक नर्सरी विकसित करने का कार्य शुरू किया गया है। 11 जुलाई 2016 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्रीन यूपी क्लीन यूपी अभियान के तहत पाँच करोड़ से भी अधिक वृक्ष लगाने का रिकॉर्ड स्थापित किया गया। पहले वन केंद्रीय सरकार के संरक्षण में होते थे, किंतु 1935 से राज्य सरकार की संपत्ति हो गए। पूर्ण राज्य का वन प्रबंधक प्रधान कंजर्वेटिव ऑफ फॉरेस्ट होता है। उसके इसके नीचे क्रमशः conservator of forest, conservator of forest, conservator, deputy conservator, forest ranger, forester, forest guard होता है।
वन संबंधी शिक्षा का प्रारंभ उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून के नाम से हुआ। अठारह सौ चौरासी में इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट कॉलेज देहरादून रखा गया। वर्तमान में इसका नाम इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज, यहाँ केवल रेंजर की शिक्षा दी जाती है। 1912 ईस्वी में दक्षिण भारत में तमिलनाडु के कोयम्बटूर के दक्षिण फॉरेस्ट फॉरेस्ट रेंजर कॉलेज की स्थापना हुई। 1914 ईस्वी में देहरादून में फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई। इसके बाद यही उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में एक और वन अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई। प्रशासनिक दृष्टि से वनों को छह वर्गों में विभाजित किया गया है। आरक्षित वन, इन वनों में वृक्षों को काटना व पशुओं को चराना अवैध है। रक्षित वन, स्थानीय लोगों को पशु चराने व लकड़ी काटने की सुविधा होती है। अवर्गीकृत वन, इन वनों में वृक्षों का काटना और पशुओं को चराना स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता है। राजकीय वन, ये वन पूर्ण रूप पूर्ण स्वरूप से सरकार के नियंत्रण में होते हैं। सामुदायिक वन, ये वन स्थानीय जिला परिषदों तथा नगर पालिकाओं के नियंत्रण में होते हैं। निजी वन, ये वन व्यक्तिगत लोगों के अधिकार में होते हैं। वन नीति 26 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को राज्य सरकार द्वारा राज्य वन नीति घोषित की गई, जिसका मुख्य उद्देश्य पर्यावरण स्थिरता व परिस्थिति के संतुलन को बनाए रखना है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला सोनभद्र, न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला संत रविदास नगर, राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, टाइगर रिजर्व दुधवा और पीलीभीत, प्राणी उद्यान लखनऊ और कानपुर, राज्य का प्रथम पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार, राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार लाख बहोशी पक्षी विहार, राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार पटना पक्षी विहार, राज्य का सबसे सॉरी राज्य का प्रथम वन्य जीव विहार चंद्रप्रभा वन्य जीवा वन्य जीव विहार, राज्य का सबसे छोटा वन्य जीव विहार हस्तिनापुर वन्य जीव विहार। हाथियों के संरक्षण हेतु केंद्र द्वारा प्रायोजित प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में शुरू की गई। एलिफेंट रिजर्व स्थापित करने की योजना है सहारनपुर और बिजनौर में। उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान वन्यजीव विहार और प्राणी उद्यान। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान लखीमपुर खीरी में है, 490 वर्ग किलोमीटर में। इसकी स्थापना 1977 में हुई।
इस वन में बाघ, तेंदुआ, घड़ियाल, मगर, कछुआ, अजगर, सांबर, चीतल, पाड़ा, पाडा, काकड़, बारहसिंगा, गैंडा, भालू। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली में है, अठहत्तर वर्ग किलोमीटर में है, सेवेंटी एट, उन्नीस सौ संतानवे में इसका स्थापना हुआ। इसमें तेंदुआ, काला हिरन, चिंकारा, चीतल, सांबर, लकड़बग्घा, गीदड़, भेड़िया, सेई, भालू। किशनपुर वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में दो सौ चार वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापना हुआ। इसमें तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, चीतल, पाड़ा, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, लंगूर तथा बंदर एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पंछी हैं। कतनरिया घाट वन्यजीव विहार बहराइच 400 वर्ग किलोमीटर में है। उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापना हुआ। तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, चीतल, पांडा, काला मृग, नीलगाय, गैंडा, घड़ियाल, मगर, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, उदबिलाव, बंदर एवं विभिन्न स्थानीय प्रवासी पक्षी आदि। रानीपुर वन विहार बांदा व चित्रकूट में है, 230 वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर में स्थापना हुआ इसका। इसमें तेंदुआ, बाघ, सांबर, चीतल, नील गाय, जंगली सुअर, काला मृग, गीदड़, सेही, उदबिलाव, बंदर एवं विभिन्न स्थानीय प्रवासी पक्षी। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ये ललितपुर में है, पाँच दशमलव चार वर्ग किलोमीटर में, उन्नीस सौ सतहत्तर में इसका स्थापना हुआ। काला मृग, नीलगाय, जंगली सुअर, लंगूर, बंदर, विभिन्न पक्षी आदि। राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार आगरा व इटावा में है, छः सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी स्थापना हुआ। इसमें घड़ियाल, मगर, गंगेटिक डॉल्फिन, विभिन्न कछुए, उदबिलाव, लकड़बग्घा, गीदड़, गो, चिंकारा, जंगली सुअर, सांबर, काला हिरन एवं विभिन्न स्थानीय पक्षी निवासी। कैमूर वन्यजीव विहार मिर्जापुर एवं सोनभद्र की विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं में है, 501 वर्ग किलोमीटर में, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी। इसमें कृष्णमृग, सांबर, चीतल, चिंकारा, चौसिया, नीलगाय, भालू, तेंदुआ, वन वन बिलाव, कराकल, बिल्लू एवं विभिन्न स्थानीय एवं प्रवासी पक्षी। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार मेरठ, गाजियाबाद, बिजनौर एवं ज्योतिबा फुले नगर दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई। बारहसिंगा, सांभर, चीतल, नीलगाय, भेड़िया, तेंदुआ, लकड़बग्घा, जंगली सुअर, बनबिलाव एवं विभिन्न पक्षी आदि। सुहागी बरबा वन वन्यजीव विहार महाराजगंज 428 वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ सत्तासी में इसका जो है स्थापना हुआ। इसमें तेंदुआ, बाघ, चीतल, काकड़, पांडा, देसी भालू, बनबिलाव, नीलगाय, जंगली सुअर, मगर, अजगर, कोबरा एवं विभिन्न पक्षी आदि।
उसके बाद सुहेलवा वन्यजीव विहार है, बलरामपुर, श्रावस्ती व गोंडा में चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई। इसमें तेंदुआ, बाघ, देसी भालू, चीतल, बनबिलाव, जंगली सुअर एवं विभिन्न पक्षी आदि। कछुआ वन्यजीव विहार है, यह रामनगर वाराणसी में है, सात किलोमीटर वर्ग में है। उन्नीस सौ नवासी में हुआ। विभिन्न कछुए, गांगे, डॉल्फिन एवं जलचर विभिन्न पक्षी आदि। नवाबगंज वन्यजीव विहार उन्नाव में है, दो दशमलव दो पाँच वर्ग किलोमीटर में बस है। उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई। इसमें गीदड़, बंदर, नेवला, खरगोश, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी है। समसपुर वन्यजीव विहार रायबरेली आठ वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ सत्तासी में गीदड़, नेवला, खरगोश, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी। लाख बहोसी वन्यजीव विहार कन्नौज अस्सी वर्ग किलोमीटर उन्नीस सौ अट्ठासी गीदड़, नेवला, नीलगाय, फिशिंग कैट, बंदर, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी। उसके बाद जो है सांडी वन्यजीव विहार हरदोई में है, तीन वर्ग किलोमीटर में बस है। 1990 में इसकी स्थापना हुई। इसमें गीदड़, नेवला, नीलगाय, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी। बखीरा वन्यजीव विहार है, संत कबीर नगर में उनतीस किलोमीटर में है। उन्नीस सौ नब्बे में स्थापना हुआ। इसमें गीदड़, नेवला, नीलगाय, विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी हैं। ओखला वन्यजीव विहार जो है गाजियाबाद एवं गौतम बुद्ध नगर चार वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ नब्बे में स्थापित हुआ। इसमें विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी हैं। समान वन्यजीव विहार मैनपुरी में है, पाँच वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ नब्बे में स्थापना हुआ। गीदड़, खरगोश, नेवला, नीलगाय विभिन्न प्रवासी स्थानीय पक्षी हैं। पार्वती अर्गा वन्यजीव विहार गोंडा में ग्यारह वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ नब्बे में स्थापना हुआ। गीदड़, खरगोश, नेवला, नीलगाय विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी है। विजय सागर वन्यजीव विहार महोबा तीन वर्ग किलोमीटर में हो, उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई। गीदड़, बनबिला और नेवला विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी है। पटना वन्यजीव विहार एटा में वन वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुआ। इसमें गीदड़, खरगोश, नेवला, नीलगाय विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी है। सुराताल वन्यजीव विहार बलिया में है, चौंतीस वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ नब्बे में स्थापना हुआ। गीदड़, नेवला, नीलगाय विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी इसमें भी हैं। सूर सरोवर वन्यजीव विहार आगरा में है, चार वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना हुआ इसका। गीदड़, नेवला, नीलगाय विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी इसमें है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ में है, चार दशमलव दो सात किलोमीटर में है। दो हज़ार तीन में इसकी स्थापना हुई। विभिन्न प्रवासी एवं स्थानीय पक्षी इसमें है। कानपुर प्राणी उद्यान उद्यान कानपुर में है, पचहत्तर हेक्टेयर में है। जनपद कानपुर शहर, एल एन फॉरेस्ट कानपुर। दो फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर का इसका स्थापना हुआ। भारतीय गेंडा, बारहसिंगा, मैनपुरी सॉरी मणिपुरी हिरन, हिप्पो, उरंग उटान एवं अन्य। लखनऊ प्राणी उद्यान लखनऊ अट्ठाईस दशमलव एक चार हेक्टेयर में उन्नीस सौ इक्कीस में जो इसका उद्घाटन सॉरी स्थापना हुआ।
इसमें सफ़ेद सॉरी शेर, सफ़ेद शेर, जिराफ, भालू, हुक्कू, बंदर, सांप, हाथी, हिरन, गैंडा, हिप्पो आदि है। उसके बाद है समाचार पत्र एवं पत्रिकाएँ। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश में विभिन्न नगरों में प्रकाशित होने वाले प्रमुख समाचार पत्र यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पे दैनिक समाचार पत्र हैं, प्रकाशन स्थान है। विश्वमित्र कानपुर, वीर भारत कानपुर, तरुण भारत लखनऊ, स्वतंत्र भारत लखनऊ, सन्मार्ग वाराणसी, प्रयाग पत्रिका इलाहाबाद, नवेदित नवेदित कानपुर, सॉरी नवोदित है कानपुर, नव नवजीवन लखनऊ, जय भारत कानपुर, दैनिक जागरण कानपुर, मेरठ, झांसी व आगरा, गांडीव वाराणसी, बम बम कानपुर, भारत इलाहाबाद, अमर उजाला आगरा, बरेली, मेरठ, मुरादाबाद व कानपुर, आज वाराणसी कानपुर, नॉर्दर्न इंडिया पत्रिका इलाहाबाद अंग्रेजी, डीएलए आगरा। साप्ताहिक समाचार पत्र, साप्ताहिक प्रकाशन का स्थान राष्ट्रमत कानपुर, राष्ट्रभाषा संदेश इलाहाबाद, आर्यमित्र लखनऊ, प्रेम प्रचारक आगरा, प्रभात अलीगढ़, नीर क्षीर कानपुर, नया संसार मुजफ्फरनगर, नया भारत लखनऊ, नागरिक कानपुर, लोकपथ झांसी, कुटज बलिया, जनयुग लखनऊ। पाक्षिक समाचार पत्र और पत्रिकाएँ। पाक्षिक समाचार पत्र पत्रिकाएँ कानपुर टाइम्स कानपुर, नया युवक लखनऊ, निर्माण मैनपुरी, प्रलयंकर गाजियाबाद उत्तर प्रदेश, पंचायती राज लखनऊ, विकास मार्ग बस्ती। मासिक पत्र पत्रिकाएँ अटल तपस्वी लखनऊ, अरुण मुरादाबाद, आरोग्य गोरखपुर, आपका स्वास्थ्य वाराणसी, अमिता लखनऊ, अखंड ज्योति मथुरा, अग्रहार लखनऊ, अध्यात्म इलाहाबाद, गांव की ओर गोरखपुर, बाल सखा इलाहाबाद, भारतीय शिक्षा कानपुर, बुनियादी शिक्षक लखनऊ, धरती माँ गाजियाबाद, एकांत बरेली, ग्रामोत्थान उरई, ग्रामोद्योग कानपुर, ज्ञान भारती लखनऊ, जीवन शिक्षा वाराणसी, कहानी इलाहाबाद, कहानीकार वाराणसी, कल्याण गोरखपुर, माध्यम इलाहाबाद, मनमोहन इलाहाबाद, मनमोहन मनोहर कहानियाँ इलाहाबाद, मनोरमा इलाहाबाद, माया इलाहाबाद, मार्तंड मेरठ, नई तालीम वाराणसी, पंचदूत एटा, पंचायती कानून इलाहाबाद, प्राकृतिक जीवन लखनऊ, प्रतियोगिता दर्पण आगरा, सक्सेस मिरर विदेशी बीमा नगर आगरा, परमार्थ शाहजहाँपुर, राजा बेटा वाराणसी, रंग इलाहाबाद, रानी बिटिया वाराणसी, राष्ट्रधर्म लखनऊ, रसवंती लखनऊ, साधन मथुरा।
सहकारिता लखनऊ, साहित्य साहित्य लोक आगरा, साहित्य संदेश आगरा, संगीत हाथरस, सरस्वती इलाहाबाद, साथी इलाहाबाद, शाकंभरी सहारनपुर, शक्तिमा गाजियाबाद, शिक्षक बंधु अलीगढ़, शिक्षा जगत वाराणसी, श्रमजीवी कानपुर, त्रिपगत त्रिपगथा त्रिपथगा सॉरी गथा नहीं, लखनऊ, उद्योग कानपुर, उद्योग विकास कानपुर, उर्दू साहित्य इलाहाबाद, उत्कर्ष लखनऊ, उत्तर प्रदेश पंचायती राज लखनऊ, विज्ञान लोक आगरा, विकास सीतापुर, विकास दूत शाहजहाँपुर, योजना मुरादाबाद, युवक आगरा, शिक्षक अंग्रेजी हिंदी वाराणसी। प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाएँ, साहित्यकार रचना या साहित्य, कबीरदास साखी शबद और रमैनी, सूरदास सूरसागर एवं साहित्य लहरी, मुंशी प्रेमचंद गबन गोदान और सेवा सदन, भारतेंदु हरिश्चंद्र भारत दुर्दशा, मुद्रा राक्षस, प्रेम तरंग, चंद्रावली तथा कश्मीर कुसुम, देवकी नंदन खत्री, चंद्रकांता, मैथिली शरण गुप्त, साकेत यशोधरा, भारत भारती, जयद्रथ बध द्वापर, इन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि दी गई। मलिक मोहम्मद जायसी, पद्मावत, अखरावट तथा आखिरी कलाम। सुमित्रानंद पंत, युगांतर, बीड़ा, ग्रंथि, उतरा, पल्लव, ग्राम्या, इनमें अधिकांश रचनाओं में प्राकृतिक चित्रण किया है। जयशंकर प्रसाद, कामायनी, कंकाल, इरावती, तितली और ध्रुवस्वामिनी। हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला, मधुबाला और निशा निमंत्रण निमंत्रण। जनजातियाँ, उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली प्रमुख जनजातियाँ गोंड, बुक्सा, थारू, राजी, जौन, सारी, खरवार एवं महिगीर है। गोंड समूह उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक बड़ी जनजाति समूह है। इसके बाद खरवार व थारू समूह का स्थान आता है। उत्तर प्रदेश के जालौन एवं फैजाबाद जिलों में एक भी जनजाति नहीं पाई जाती है। अनुसूचित जनजातियाँ, जनजाति और उनका जनपद। गोंड, घुरिया, नायक, ओझा, पथारी, राजगोंड। तो ये महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, बस्ती, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, मिर्जापुर एवं सोनभद्र में पाई जाती है। खरवार, खैरवार, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी एवं सोनभद्र। सहरिया, ललितपुर, पर, पर परहिया, सोनभद्र, बैगा, सोनभद्र, पांखा, पानिका, सोनभद्र एवं मिर्जापुर।
अगरिया सोनभद्र, पटारी सोनभद्र, चेरो सोनभद्र एवं वाराणसी, भुइया भुइया सोनभद्र। Uttar Pradesh की जन जनजाति जनसंख्या 2011 के अनुसार जिला सहारनपुर में जनजाति जो जनसंख्या पहले 2001 में तीन सौ सड़सठ थी 2011 में 980। मुजफ्फरनगर में जो 2001 में जनसंख्या थी अड़सठ 2011 में 317। मेरठ में पहले निन्यानवे थी, तीन हज़ार तीन सौ नब्बे हो गई। गाजियाबाद में एक सौ नवासी से तीन हज़ार तीन सौ अड़सठ, बुलंदशहर में एक सौ पचहत्तर से एक सौ अंठानवे में। ये जो जनसंख्या वृद्धि है दस साल का मैं बता रहा हूँ, 2001 से 2011 तक का। गौतम बुद्ध नगर दो हज़ार दो सौ पंद्रह, बागपत एक सौ सत्तासी से चौदह, अलीगढ़ तीन सौ सैंतीस से छः सौ उनतीस, आगरा दो सौ पंद्रह से सात हज़ार दो सौ पचपन, मथुरा अट्ठारह से पंद्रह सौ बीस, मैनपुरी नवासी से चार सौ अठहत्तर, एटा एक सौ उनतालीस से एक सौ चालीस, फिरोजाबाद दो हज़ार पाँच सौ पैंसठ, हाथरस दो सौ अड़सठ, फैजाबाद नौ सौ इकतीस, बाराबंकी दो सौ उनसठ से छः सौ दस, अम्बेडकर नगर दस से चार सौ सात सौ छियालीस, सुल्तानपुर दो सौ सात से छः सौ छियानवे, चित्रकूट धाम तीन सौ छाछठ, बांदा साठ से एक सौ तिरसठ, हमीरपुर इकहत्तर से चार सौ चौहत्तर, महोबा छः सौ सैंतालीस, झांसी एक सौ निन्यानवे से तीन हज़ार आठ सौ तिहत्तर, ललितपुर एक सौ उनहत्तर से इकहत्तर हज़ार दस, जालौन आठ सौ बत्तीस, मिर्ज़ापुर एक सौ नवासी से बीस हज़ार एक सौ बत्तीस, सोनभद्र एक सौ उनसठ से तीन लाख पचासी हज़ार अट्ठारह, संत रविदास नगर एक हज़ार आठ सौ तिहत्तर, बस्ती दो सौ एक से तीन हज़ार छः सौ बीस, सिद्धार्थनगर छियासी से बारह हज़ार इक्कीस, संत कबीर नगर पंद्रह सौ तिरपन, गोरखपुर छः सौ एक से अट्ठारह हज़ार एक सौ बहत्तर, देवरिया तीन सौ इकतीस से एक लाख नौ हज़ार आठ सौ चौरानवे, महाराजगंज दो हज़ार नौ सौ इकसठ से सोलह हज़ार चार सौ पैंतीस, कुशीनगर अस्सी हज़ार दो सौ उनहत्तर, वाराणसी एक सौ पचहत्तर से अट्ठाईस हज़ार सात छः सौ पंद्रह, गाजीपुर में चार सौ चौंसठ से अट्ठाईस हज़ार सात सौ पंद्रह, जौनपुर में एक सौ चौबीस से सात हज़ार चार सात सौ छत्तीस, चंदौली में इकतालीस हज़ार सात सौ पच्चीस, इलाहाबाद में दो हज़ार चार सौ तीन से सात हज़ार नौ सौ पचपन, फतेहपुर तीन सौ उनतालीस से तीन सौ चालीस, कौशाम्बी एक सौ तिरानवे, प्रतापगढ़ एक सौ दस से सात सौ तेईस, आजमगढ़ दो सौ उनतालीस से नौ हज़ार तीन सौ सत्ताईस, बलिया एक सौ तिरानवे से एक लाख दस हज़ार एक सौ उन्नीस, मऊ चौंसठ से बाईस हज़ार नौ सौ पंद्रह, बलरामपुर चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तासी, गोंडा छः हज़ार दो सौ एक से आठ सौ सत्तर, बहराइच दस हज़ार बारह से ग्यारह हज़ार नौ सौ इकसठ, श्रावस्ती पाँच हज़ार पाँच सौ चौंतीस, कानपुर नगर ग्यारह सौ उन्यासी से तीन हज़ार सात सौ तिरपन, कानपुर देहात सात सौ तीन से आठ सौ एक, औरैया एक सौ पचास, कन्नौज पंद्रह, इटावा छियानवे से एक सौ उनहत्तर, फर्रुखाबाद एक सौ आठ सौ तीन से दो सौ तीस, लखनऊ बारह सौ चौंतीस से सात हज़ार पाँच सौ तीन, सीतापुर दो सौ निन्यानवे से सोलह सौ दो, हरदोई तिरालीस से तीन सौ उनचास, उन्नाव दो हज़ार पाँच सौ चौबीस से उनतीस सौ छब्बीस, रायबरेली पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ छप्पन, लखीमपुर खीरी तीन हज़ार आठ सौ एक से तिरपन हज़ार तीन सौ पचहत्तर, बरेली सात सौ सड़सठ से तीन हज़ार दो सौ सत्ताईस, पीलीभीत में चौदह सौ उन्नीस से सत्रह सौ चौदह, शाहजहाँपुर में चार सौ दो से पाँच सौ आठ, बदायूं में सैंतालीस से अंठावन, बिजनौर में एक हज़ार नौ सौ संतानवे से दो हज़ार नौ सौ चौहत्तर, मुरादाबाद में चार सौ इकसठ से छः सौ पचासी, रामपुर में छाछठ से एक सौ बाईस, अमरोहा में एक सौ चौंसठ, कासगंज में एक सौ पचास और ये सब जो है अभी डेटा इसका अन्य उन्हें नहीं पता। इस तरीके से आप पचहत्तर जिला का नाम भी जान गए, इसलिए मैं जो है वो भी बता दिया ताकि आप पचहत्तर जिला का नाम जान जाए। इन जिलों में जनजातियां संख्या नहीं है, जो कि यहाँ पर मैंने ऐसे किया है, शामली, हापुड़, संभल, अमेठी। शामली, हापुड़, संभल और अमेठी जिलों में आंकड़ों के शासन उपलब्ध नहीं कराए गए। उत्तर प्रदेश राज्य में स्तरित अनुसूचित जातियों की सूची। देखिए इसमें कौन कौन अनुसूचित जाति है ये पूछ सकता है, तो मैं इसमें बता रहा हूँ। अगरिया, गोंड, बादी, गुआल, बादी, हाबुरा, बहेलिया, हरी, बैगा, हेला, बैसवार, कलाबाज, बजनिया, कंजर, बाजगी, कापरिया, बलहार, करवल, बलाई, खरया, वाल्मीकि, खरवार, बन बेनबासी को छोड़कर बंगाली, खटीक, बनमानुष, खरोट, बांसफोर, कोल, बरवार, कोरी, बसोर, कोरवा, बवरिया, लालबेगी, बेलदार, मझियार, बेरिया, मजहबी, भंतु, मुसहर, भुइया, नट, पंखा, भुइया, भुइयार, बोरिया, घसिया, घुसिया, झुसिया, जा, जाटव, चेरो, सहरिया, रावत, पटारी, तरमाली, पासी, पहरिया, दबगर, धा, धागर, धनुक, धरकार, धोबी, डोम, डोमर, घरामी, दुसाद दुसाद, तुरेहा, शिल्पकार, सांसिया, सनौरिहा, इतने सारी जो है ये आपकी अनुसूचित जातियाँ हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश राज्य में अनुसूचित जनजाति की सूची, भोटिया, बुक्सा, जौनसारी, राज़ी, थारू, ये सब जनजातियाँ हैं। मेले, गीत एवं उत्सव। उत्तर प्रदेश में कुल दो हज़ार दो सौ बासठ मेलों का आयोजन किया जाता है। सर्वाधिक मेले क्रमशः मथुरा, कानपुर, हमीरपुर, झांसी और आगरा में लगते हैं। प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के पर्यटन विभाग द्वारा आगरा, लखनऊ, वाराणसी में महोत्सव मनाए जाते हैं। हिंदू मुस्लिम एकता की दृष्टि से आगरा में सुलह कुल का आयोजन किया गया। उत्तर प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा मेला कुंभ मेला प्रयाग में लगता है। उत्तर प्रदेश में सबसे कम मेले पीलीभीत जिले में लगते हैं। उत्तर प्रदेश में विभिन्न नगरों में आयोजित किए जाने वाले मेले। माघ मेला इलाहाबाद, दादरी मेला बलिया, राम बारात आगरा, रामनवमी मेला अयोध्या, राम महोत्सव आगरा, नवरात्रि मेला विंध्याचल मिर्जापुर, कुंभ का मेला प्रतिवर्ष बारह वर्ष में एक बार प्रयाग में, अर्धकुंभी प्रयाग कुंभ के छः वर्ष के उपरांत प्रति बारह वर्ष हरिद्वार में, बटेश्वर बटेश्वर आगरा जिला प्रतिवर्ष, गढ़ मुक्तेश्वर गढ़ गंगा मेला प्रतिवर्ष, नौचंदी मेरठ में प्रतिवर्ष नौचंदी मेला, दशहरा आगरा मथुरा वैसे ये सर्वत्र जगह मनाया जाता है। लठामार होली नंदगांव के निकट बरसाना मथुरा, बल सुंदरी देवी अनूप शहर कंपिल बांदा, देवी पाटन गोंडा, श्रावणी व जन्माष्टमी मथुरा, नवरात्रि मेला नवरात्रि मेला आगरा, कैलाश मेला आगरा सावन के तीसरे सोमवार को प्रतिवर्ष, गड़सौर मेला आगरा, हरिदास जयंती कृष्ण हरिदास जयंती वृंदावन प्रतिवर्ष, देव मेला बाराबंकी, मकनपुर मेला कानपुर देहात, सैयद सलार बहराइच, ढाई घाट शाहजहाँपुर, अयोध्या फैजाबाद, नैमिषारण्य सीतापुर, गोला गो, गोरख सॉरी गोकर्णनाथ खीरी। उत्सव हिंदुओं द्वारा होली, दीपा दिवाली, रक्षाबंधन, नवरात्रि, हनुमान जयंती, करवा चौथ, गणेश चतुर्थी, गुरु पूर्णिमा, रामनवमी, अनंत चतुर चतुर्दशी, नागपंचमी, गोवर्धन पूजा, बसंत पंचमी, मकर संक्रांति, शिवरात्रि आदि उत्सव मनाते हैं।
उत्तर प्रदेश में होली पर्व के अवसर पर लठमार होली का आयोजन बरसाना में किया जाता है। अयोध्या परिक्रमा का आयोजन राम जन्मभूमि अयोध्या में किया जाता है। सिख धर्म के अनुयायी गुरु नानक जयंती, गुरु गोविंद सिंह जयंती, लोहड़ी आदि मना, मनाते हैं। बौद्ध धर्म के अनुयायी बुद्ध पूर्णिमा पूर्णिमा आदि को मनाते हैं। जैन धर्म के अनुयायी महावीर जयंती आदि को मनाते हैं। मुस्लिम धर्म के लोग ईद उल ईद उल फितर, ईद उल जुहा, मुहर्रम, रमज़ान, बराफात तथा शब बारात मनाते हैं। ईसाई धर्म के लोग क्रिसमस, गुड फ्राइडे, ईस्टर तथा नववर्ष मनाते हैं। लोकगीत उत्तर प्रदेश में गाए जाने वाली प्रमुख गीत अल्लाह, रसिया, कजरी, ढोला, बिरहा, चैती, पूरन, भगत, भर्तृहरि, होली गीत आदि गाए जाते हैं। संग्रहालय एवं अकादमी। संग्रहालय सांस्कृतिक संपदा, ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक धरोहरों को सुरक्षित एवं संरक्षित रखने का वह केंद्र है जहाँ प्राचीन कलाकृतियों को संग्रहित किया जाता है। इकतीस अगस्त 2002 में उत्तर प्रदेश संग्रहालय निदेशालय के रूप में स्वतंत्र निदेशालय की स्थापना की गई। इससे पूर्व समस्त संग्रहालय संस्कृत निदेशालय उत्तर प्रदेश संचालित होते हैं। उत्तर प्रदेश लगभग सत्तर संग्रहालय, इनमें से राजकीय संग्रहालय लखनऊ उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा संग्रहालय, इसका स्थापना अठारह में हुआ। राजकीय संग्रहालय लखनऊ, इस संग्रहालय की स्थापना अठारह में हुई की, की गई थी। इस संग्रहालय के संकलन में लगभग एक लाख से अधिक कलाकृतियाँ हैं। राजकीय संग्रहालय मथुरा, इसकी स्थापना अठारह सौ चौहत्तर में की गई। 1912 में सरकार ने इसे अपना अधिकार में ले लिया। यह एक पुरातत्व संग्रहालय है, इसमें पाँच हजार पुराने वस्तुओं का संग्रह है। इस संग्रहालय को कुषाणकालीन कला का सर्वोत्तम संग्रह माना जाता है। राजकीय संग्रहालय झांसी। अंतर्राष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय अयोध्या फैजाबाद, इस संग्रहालय की स्थापना 1988 में हुई, अयोध्या में की गई थी। इस संग्रहालय में रामकथा विषयक चित्रों, मूर्तियों, अयोध्या परिक्षेत्र के पुरावशेषों के दुर्लभ सांस्कृतिक संपदा आदि का संग्रह है। राजकीय बौद्ध संग्रहालय गोरखपुर, इस संग्रहालय की स्थापना 1988 में की गई थी। इस संग्रहालय में बौद्ध धर्म से संबंधित विविध पक्षों का प्रदर्शन, संरक्षण एवं प्रचार प्रसार के उद्देश्य के लिए स्थापित किया गया है।